Hello everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है teaching pariksha के आज के इस वीडियो में, जिसमें फ्रेंड्स बेसिकली एक बहुत ही महत्वपूर्ण जो है सेशन की शुरुआत हो रही है, आरंभ हो रहा है आपका TRE 3.0 का। और आरंभ कैसे होना चाहिए फ्रेंड्स? आरंभ होना चाहिए आप लोगों का जिसमें आप पुराना जो इतिहास है वो देख सके। BPSC TRE 1.0 और TRE 2.0 में GK GS के किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे, और सिर्फ क्वेश्चन कैसे पूछे गए थे नहीं, उसकी संपूर्ण व्याख्या के साथ कि कैसे और क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आगे में आप लोगों के, क्या उसका एक्सप्लेनेशन है, उसके आगे पीछे की खबर क्या है, वो भी आप लोगों को पता होनी चाहिए। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स, अगर मान लीजिए कि आपके BPSC में उसी के ऊपर में कोई और भी क्वेश्चन आया है तो वो भी क्वेश्चन आप लोगों को दिखा दिया जाए। तो ये पूरी की पूरी जो है फ्रेंड्स श्रृंखला आप लोगों के लिए, मैं आपको बता दूं, ये BPSC के साथ में आप लोगों को डी ट्रिपल एस बी में भी काम आएगा, यूपी के सुपर टेट में भी काम आएगा, एडब्ल्यूएस एनवीएस के अंदर में भी काम आएगा आप लोगों को, पीसीएस की एग्जाम्स के अंदर में काम आएगा, क्योंकि ये GK GS के exam के बनाए हुए क्वेश्चन है, एग्जामिनर के क्वेश्चन है, ठीक है, एक्सप्लेनेशन के साथ में है, सभी लोग इसको देख सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको बता दूं फ्रेंड कि जो बच्चा इस पूरे सेशन को अच्छे से देखेगा उसके लिए एक सरप्राइज गिफ्ट भी है। पूरा सेशन जो देखेगा वो बीच में मैं अनाउंसमेंट करूंगा आप लोगों के लिए, तो पूरा सेशन अच्छे से देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला एक अच्छा वाला आप लोगों के लिए सरप्राइज है, लेकिन वो उसी को मिलेगा जो बच्चा पूरा रहेगा, तो एक दूसरे के साथ में शेयर नहीं करना है, जो बच्चा देखेगा, ठीक है, पूरा सेशन उसी को यहां पर में मिलना चाहिए। Now friends, हम लोग यहां पर में आगे बढ़ते हैं हमारे सेशन के साथ में। जी वॉइस का इशू कुछ बता रहे हैं, वॉइस का बता दीजिए क्या इशू आ रहा है आप लोगों को। जस्ट अ सेकेंड फ्रेंड्स, मैं एक बार ऑडियो चेक कर लेता हूं आपका। हाँ, एक बार आप चेक कर लीजिए, I think अब आप लोगों को ऑडियो बराबर होगा। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग आगे बढ़ते हैं, लेकिन मैं उससे पहले आप लोगों के लिए एक बहुत ही सुंदर सा कोट। मैं ट्रेनिंग के हर एक मिनट से नफरत करता था, ठीक है, मोहम्मद अली the greatest के नाम से जाने जाने वाला, अब तक का सबसे महानतम बॉक्सर, ठीक है। मैं ट्रेनिंग के हर एक मिनट से नफरत करता था, लेकिन मैंने खुद से कहा हार मत मानो, अभी सह लो और अपनी बाकी की जिंदगी एक चैंपियन की तरह जियो। ये ना मोहम्मद अली का सबसे बेस्टेस्ट जो कोट है वो मुझे लगता है फ्रेंड्स। आपको बता दूं, अमेरिका के सबसे महान बॉक्सर ही नहीं, पूरे दुनिया के सबसे महान बॉक्सर, ठीक है, मोहम्मद अली। आप लोगों को पता है कि इनके सामने जब इनका मैच होता था तो हर कोई टकटकी, पूरा अमेरिका जो है टकटकी लगाए देखा, देखता था इनके मैच को कि भाई मोहम्मद अली जो है अभी वो बॉक्सिंग करने आ रहा है। और देखिए यहां पर मैं, मैं हर किसी को भी पसंद नहीं आती है, तो ग्रेटेस्ट, द ग्रेटेस्ट इनको कहा जाता है। आप इनका नाम सर्च कर लीजिए, इनका नाम ही पड़ गया था द ग्रेटेस्ट। मैं ट्रेनिंग के हर एक मिनट से नफरत करता था, सबको किसी को नहीं अच्छी लगती ट्रेनिंग, लेकिन खुद से कहा कि हार मत मानो, बस ये लाइन का फर्क है, ठीक है। लेकिन ये लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने खुद से कहा हार मत मानो, ये सबसे इंपॉर्टेंट वाली बात है जिसने उनको अलग बना दिया। बाकी ये तो सभी लोगों के लिए है, सभी की जिंदगी में आता है ये समय। कितने लोग मानते हैं यहां पर मैं इस बात को, ठीक है, कितने लोग मानते हैं इस बात को कि ये बात बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं फ्रेंड्स, यहां पर मैं जल्दी से हमारे जो है सेशन की तरफ में। बाकी आप लोगों का जो वॉइस का इशू है, एक बार मैं एक बार चेक कर लेता हूं कि वॉइस का क्या इशू आ रहा है आप लोगों का, ताकि हम लोग इसको भी करेक्शंस कर सके, ठीक है। चलो जब तक हम लोग क्वेश्चन करते हैं तब तक टीम जो है इसके ऊपर में काम करेगी। अगर आप लोग जो है फ्रेंड BPsc के कोर्सेज के साथ में जुड़ना चाहते हो, teaching pariksha के साथ में, तो आप लोग जो है seven six one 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 zero one one zero one या nine six nine seven triple eight triple four इस नंबर पे कॉल या फिर व्हाट्सएप कर सकते हो फ्रेंड्स, ठीक है। और टीम आप लोगों की हेल्प कर देंगी। पहले क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं, आप लोगों के आपको बताना है the new name of mid day meal scheme is. Mid day meal जो स्कीम है उसका नया नाम क्या है ये आप लोग बताओगे जल्दी से। आंसर करेंगे फ्रेंड्स सभी लोग जल्दी जल्दी से। देखिए मिड डे मील स्कीम जो है ना आप लोगों की, ये 1995 के अंदर में जो है स्टार्ट हुई थी और अब इसका नाम बदल दिया गया है। इसका नाम क्या किया गया है ये आप लोग बताओगे। तो मिड डे मील का जो नाम है फ्रेंड्स आप लोगों का कर दिया गया है, ठीक है, आपका प्रधानमंत्री, ठीक है, पोषण स्कीम के नाम के ऊपर में इसको कर दिया गया। देखिए मिड डे मील की जो स्थापना है आप लोगों की फ्रेंड्स ये हुई थी 1995 के अंदर में मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के तहत। 2021 में इसका नाम बदल दिया गया प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण मिशन, पीएम पोषण स्कीम के नाम पर इसको कर दिया गया है। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा आप लोगों का, ये क्वेश्चन आया हुआ है आप लोगों का, ठीक है, पीएम पोषण स्कीम, पोषण और पोषण जो है फ्रेंड्स आप लोगों का प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण स्कीम इसका पूरा नाम है, इसका शॉर्ट फॉर्म बनता है पोषण, ठीक है, प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण मिशन या फिर निर्माण स्कीम। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, इसके अंदर में जो आप लोगों की बाल वाटिका है, 3 से 5 साल वाले बच्चे, उनको भी जोड़ लिया गया है, तो ये भी क्वेश्चन बन सकता है आप सभी लोगों से, ठीक है। चलिए तो आप लोग बताएंगे कि क्या मिड डे मील की शुरुआत कब हुई थी, ये एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है 1995 के अंदर में। उसके बाद में इसका नाम कब चेंज किया गया मिड डे मील से, 2021 में चेंज किया गया, और क्या किया गया, पीएम पोषण स्कीम नाम चेंज कर दिया गया इसका, पीएम पोषण स्कीम, ठीक है। चलिए आवाज के ऊपर में जो है फ्रेंड टीम काम कर रही है, आप लोग टेंशन ना लीजिए, जल्दी से ही वो उसको उसके अंदर में करेक्शंस हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है।
वर्ल्ड ब्रेल लिपि डे। तो देखिए ब्रेल लिपि के बारे में आप लोगों को पता होगा फ्रेंड्स कि आप लोगों की जो ब्रेल लिपि है वो छह आप लोगों के डॉट्स होते हैं, ठीक है, रोज और कॉलम्स के अंदर में उनको, उनके कॉम्बिनेशन से अक्षर को पढ़ा जाता है, आपका हाथ लगाकर आप पढ़ सकते हो उसको। तो ये जो ब्रेल लिपि डे है आप लोगों का, ये मनाया जाता है चार जनवरी को, और ये आप लोग देख सकते हो यहां पर में कि चार जनवरी, ठीक है, चार जनवरी को मनाया जाता है क्योंकि ब्रेल लिपि का उन्होंने जो है अठारह सौ चौबीस के अंदर में आविष्कार किया था। तो विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है। कितने डॉट्स होते हैं ब्रेल लिपि में? छह डॉट होते हैं। देखिए यहां पर मैं अगर ए लिखना है तो इस प्रकार से लिखेंगे, बी लिखना है तो इस प्रकार से लिखेंगे, सी लिखना है तो इस प्रकार से लिखेंगे, ठीक है। आप अपना अपना नाम लिख सकते हो ब्रेल लिपि के अंदर में डॉट्स बनाकर, ओके। तो जो है फ्रेंड्स ये आप लोग याद रखना है आप लोगों ने कि ये एक पॉइंट था आप लोगों का जो आप लोगों से exam के अंदर में पूछा जा सकता है।
नाउ फ्रेंड नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें यहाँ पर आ, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो आ, एक पॉइंट चार जनवरी को मनाया जाता है विश्व ब्रेल दिवस, सभी लोग लिख देंगे लुई ब्रेल के सम्मान में। छह डॉट्स होते हैं, अठारह सौ चौबीस में उन्होंने जो है इसकी खोज की थी। हो सकता है केवीएस वगैरह में ये क्वेश्चन आ जाए आप लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, सूर्य एक क्या है? जल्दी बताइए, सूर्य एक क्या है? जल्दी से, सूर्य एक क्या है? पीला तारा है, लाल तारा है, श्वेत तारा है, क्या है? तो सूर्य जो है फ्रेंड्स आप लोगों को याद रखना है कि एक, ठीक है, पीला, लाल या श्वेत, या इनमें से कोई नहीं। और ये क्वेश्चन आपको exam के अंदर में पूछा गया, देख सकते हो आप लोग यहाँ पर मैं सूरज को अगर आप देखोगे तो आपको येलोइश कलर का दिखाई देता है ये, है ना। तो एक येलो पीला बौना तारा है हमारा सूर्य, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, exam के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं, ओके। तो सूर्य एक पीला बौना तारा है। आपको बता दूं फ्रेंड्स कि हमारे जो है सूर्य है उसके अंदर में, ठीक है, कितना प्रतिशत जो है आपके हाइड्रोजन है, या सबसे ज्यादा कौन सी गैस है? दो गैस याद रखना है आप लोगों ने, हाइड्रोजन और हीलियम। हाइड्रोजन कंटिन्यूअसली हीलियम में बदल रही है उसमें, तो हमारा ये एक हाइड्रोजन और हीलियम का मेनली अगर हम माने तो हाइड्रोजन का गोला है पूरा सा, पूरा यहां पर में हाइड्रोजन का गोला है ये, जो कि कंटिन्यूअसली जलकर हीलियम के अंदर में कन्वर्ट हो रहा है। तो ये याद रखेंगे आप लोग, येलो ड्वार्फ स्टार है सूरज। तो ये क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए यहाँ पर में, सूर्य क्या है, अब आप लोग आंसर करेंगे, कमेंट कर देंगे, हर एक बच्चा यहाँ पर में कमेंट कर दीजिए जल्दी जल्दी से, ठीक है। चलिए आवाज जो है अब यहाँ पर मैं करेक्ट हो चुकी है और यहाँ पर मैं, मैं जो है आ, बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूंगा भाभी सर का भी कि प्रॉम्प्टली उन्होंने एकदम स्पीड में आप लोगों के लिए करेक्शंस कर दिए है। आ जाइए, ग्लोब पर एक डिग्री के अंतराल पर खींची गई अक्षांश रेखाएं कितनी होती है, एक एक डिग्री पर खींच ली जाए तो, ठीक है, एक एक डिग्री के ऊपर में। ये भी आपका टीआरई 2.0 के अंदर में आया हुआ क्वेश्चन है। और जल्दी जल्दी से फ्रेंड्स जितने लोग देख रहे हैं सेशन को लाइक एंड शेयर जरूर कर देंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए ये सारे के सारे, ओके।
ग्लोब पर एक डिग्री के अंतराल पर, ठीक है, आपकी खींची गई अक्षांश रेखाएं कितनी है, एक एक डिग्री के अंतराल पर। ये मान लो जीरो डिग्री वाला आप लोगों का जो है भूमध्य रेखा है, फिर एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, ऐसे आप रेखाएं खींचोगे तो ऊपर वाला 90 डिग्री वाला केवल डॉट बनेगा, रेखा नहीं बनेगी, वो एकदम बिंदु बन जाता है, ठीक है। वैसे ही वन टू थ्री फोर करके नीचे जाओगे तो वो बिंदु बन जाएगा। यहां बोला है रेखाएं कितनी बनेगी, रेखाएं कितनी रेखाएं बनेगी। और फ्रेंड्स इसका जो आंसर है आप लोगों का वो है 179। और आप लोगों को जानकर बहुत ज्यादा खुशी होगी कि teaching pariksha के ऊपर में जब आप लोगों को पढ़ाया गया था, ठीक है, तो आप यहां पर मैं देख सकते हो कि आपको बाकायदा मैंने पढ़ाया था ये चीज। आप देखिए यहां पर मैं जीआईएफ के अंदर में देख सकते हो टोटल नंबर ऑफ लैटिट्यूड जो है आप लोगों के, ओके, इक्वेटर को मिलाकर कितने बनते हैं। ये पेड क्लास का आप लोगों का ये, अ, जीआईएफ आप लोग देख सकते हो कि हमने पढ़ा हुआ क्वेश्चन था, डायरेक्टली आया हुआ है यहाँ पर में। और मैं आपको प्रूफ के साथ में एनसीईआरटी का प्रूफ दे देता हूँ, इसी, इसी वीडियो में आप लोग देख लीजिए यहाँ पर मैं, ठीक है। एनसीईआरटी के प्रूफ देकर बताया था क्योंकि काफी सारे बच्चों का इसमें डाउट रहता है, तो प्लीज अब आज के बाद कभी भी इसमें गलती नहीं करनी है आप लोगों ने, ठीक है, इसमें गलती नहीं करनी है, ठीक है। आप लोगों का 89 यहाँ पर मैं आप लोगों की लाइन है, ऊपर में अगर आप लोग, अ, अ, इक्वेटर को छोड़ दो और यहाँ पर मैं नीचे में 89 है और एक इक्वेटर, तो 179 आप लोगों के लैटिट्यूड्स हो जाते हैं। और इसको आप एनसीईआरटी से भी वेरीफाई कर। आवाज जो है फ्रेंड्स आप लोगों को नहीं आ रही है जो लोग बोल रहे हैं, जस्ट अ सेकेंड, अब आप लोगों को आवाज आ रही होंगी आई थिंक, ठीक है जी, अब आ रही है आप लोगों को आवाज, जी जी कोई नहीं, ओके। यहां पर मैं बरौनी तेल संशोधन संयंत्र बिहार के किस जिले में स्थित है, बरौनी वाला आप लोगों का। और बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आपको बता दूं कि बरौनी ऑयल रिफाइनरी जो है ना आप लोगों की बिहार के अंदर में, ठीक है, जो आप लोगों की सबसे पुरानी, अ, रिफाइन, रिफाइनरी है जो कि बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट के अंदर में है, बरौनी बहुत फेमस है। और ये पता है किसके, किसके साथ में बनाया गया था इसको, यूएसएसआर जो है, या फिर आप इसको रशिया भी, अ, बोल सकते हो शॉर्ट में, उसके, अ, वॉइस जी अब आ रही है यहाँ पर, मैं बता रहे बच्चे की वॉइस आ रही है, तो आप लोग जो है फ्रेंड्स इसका आंसर ये याद रखना है आप लोगों ने कि बेगूसराय जिले के अंदर में स्थित है ये, बेगूसराय में। और ये एक्चुअल क्वेश्चन है आप लोगों को जो पूछा गया exam के अंदर में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़े हम लोग यहाँ पर हमारे।
आप लोगों को बताना है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन सी उड़ीसा की स्थानांतरित, ठीक है, स्थानांतरशील कृषि है या स्थानांतरित कृषि भी इसको कहा जाता है, shifting cultivation. And thank you very much friends, यहाँ पर मैं हमारे सेशन के अंदर में अब तक जो है साढ़े आठ सौ लाइक्स आप लोगों ने कर दिए सेशन के स्टार्ट होते ही। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। जितना ज़्यादा आप लोगों का रिस्पॉन्स रहेगा फ्रेंड्स उतना ज़्यादा देर तक मैं आपको पढ़ाता रहूंगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि एक लेक्चर ऐसा हो आप लोगों के पास में जिसमें सारे क्वेश्चन आप लोगों को मिल जाए यहाँ पर, ठीक है। बिल्कुल सही आ रही है आवाज़, चलो बहुत अच्छी बात है। देखिए नाउ फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं स्थानांतरशील कृषि जो है आप लोगों की, उसको पोडू, पेंडा, बेवार क्या कहा जाता है? तो यहाँ पर मैं आप लोग देखिए जो झूमिंग कल्टीवेशन है ये कहा जाता है नॉर्थ ईस्ट इंडिया में स्थानांतरित कृषि को झूमिंग बोलते हैं। इसको मिल्पा कहा जाता है मैक्सिको के अंदर में, मैक्सिको में मिल्पा, ठीक है, मैक्सिको में या सेंट्रल अमेरिका में इसको मिल्पा कहते हैं। इसके बाद में लदांग इसको कहा जाता है इंडोनेशिया और मलेशिया के अंदर में, इंडोनेशिया मलेशिया में लदांग। नाउ फ्रेंड्स बेवार या दहिया बहुत बार बताया है, मध्य प्रदेश में इसको कहते हैं बेवार या दहिया, बेवार या फिर दहिया जी। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स आप लोगों का पोडू या पेंडा जो है, आप लोगों का पोडू या पेंडा जो है ये आंध्र प्रदेश में इसको कहा जाता है, पोडू या फिर पेंडा। कुमारी इसको कहा जाता है वेस्टर्न घाट, स्पेशली केरल के इलाके के अंदर में। तो आप लोगों से बोला है उड़ीसा के अंदर में इसको क्या कहा जाता है, तो यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हो फ्रेंड्स की पामाडाबी, कोमान, ठीक है, और ब्रिंगाई इनको उड़ीसा के अंदर में कहा जाता है। पोडू पेंडा आंध्र प्रदेश में कहते हैं, बेवार जो है मध्य प्रदेश में कहते हैं, बेवार मध्य प्रदेश में, ठीक है, पोडू और पेंडा जो है वो आंध्र प्रदेश में कहते हैं। तो उड़ीसा में क्या कहा जाता है, तो आंसर होगा आप लोगों का नन ऑफ the above, खत्म हो गई बात, ठीक है। इतना ईजी क्वेश्चन था ये आप लोगों का। अगर आप लोग ऑप्शन एलिमिनेशन करने के लायक हो गए तो आप लोग आराम से कर लोगे फ्रेंड्स इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। आप लोगों का ये पूरी की पूरी जो लिस्ट है फ्रेंड्स आप लोगों को जो ऐप है उसके अंदर में आप लोगों को मिल जाएंगे। चलिए आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स मैं आप लोगों को यहाँ पर मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जितने भी बच्चे हैं, अगर आप लोग जो है teaching pariksha ऐप यूज़ कर रहे हो तो आप लोग यहाँ पर मैं देख पाओगे फ्रेंड्स कि teaching pariksha ऐप के ऊपर में आप लोगों को एक ऑप्शन है यहाँ पर में, ठीक है, रेफर योर फ्रेंड्स का। आप अपने दोस्तों को जो है फ्रेंड teaching pariksha ऐप रेफर।
चलिए अब आ गई है आवाज यहाँ पर मैं। तो एक बार जो है फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं कि आप यहाँ पर मैं इनवाइट कर सकते हो। जैसे ही आप लोग इनवाइट करोगे तो इनवाइट के अंदर में क्या होगा आप लोगों का कि आप लोग अपने दोस्तों को ये लिंक भेज दोगे, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, ठीक है, आप लोग जो है उसको भेज दोगे यहाँ पर मैं, ओके। और अगर वो मान लीजिए आपके लिंक से ऐप को डाउनलोड करते हैं तो जो भी वो कोर्स कर, परचेस करेंगे उसका जो है फ्रेंड्स एक अमाउंट जो है वो आप लोगों को मिलेगा यहाँ पर में, और आप इसको डायरेक्टली आपके यूपीआई और या जो भी आप लोगों के पास में सिस्टम है उससे आप लोग इसको रिडीम कर सकते हो, ठीक है। तो ये रेफर एंड अर्न वाला जो है फ्रेंड्स आप लोगों का है, आप लोग अपने पर्सनल जो है खर्चे इसमें से निकाल सकते हो। चलिए नेक्स्ट इसके ऊपर में आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पर में आपको बताना है बिहार के किस जिले में रेशमी वस्त्र का उत्पादन सर, उत्पादन जो है वो सर्वाधिक होता है। तो रेशमी वस्त्र का उत्पादन सर्वाधिक कहाँ पर में होता है आप लोगों का ये बताएंगे आप सभी लोग। रेशमी वस्त्र का उत्पादन सर्वाधिक कहां पर में होता है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, आप लोगों के आंसर्स आ रहे हैं कंटिन्यूअसली। तो रेशमी वस्त्र का उत्पादन जो है फ्रेंड्स आप लोगों को, और मैं आपको बता दूं उसको सिल्क सिटी भी कहते हो आप लोग। यहाँ देखिए आप लोग, ये 67 BPSC के अंदर में आया हुआ क्वेश्चन है जो आपको कराया भी था, ठीक है, आप लोगों को करवाया था। भागलपुर को कहा जाता है। तो यहाँ पर मैं आप लोग देख लीजिए फ्रेंड्स कि रेशमी वस्त्र या फिर सिल्क के लिए कौन सा वाला जिला फेमस है, तो भागलपुर जिला आप लोगों का फेमस है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, भागलपुर जिला आपका, ओके। चलिए, तो सिल्क सिटी या फिर रेशमी वस्त्र के लिए सबसे ज्यादा आप लोगों का फेमस भागलपुर जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मैं आगे बढ़ने से पहले यहां पर मैं आप लोगों को दिखा दूं फ्रेंड्स कि भागलपुर जिला जो है आप लोगों का इस तरीके से आपके जो झारखंड है उसके साथ में अपनी बॉर्डर को शेयर करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मैं आगे बढ़े हम लोग यहाँ पर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेता कुंवर सिंह किस स्थान से संबंधित थे, ठीक है। तो अठारह सौ सत्तावन के जो नेता थे कुंवर सिंह, वो कहाँ से? ग्वालियर से, मेरठ से, जगदीशपुर से। तो देखिए फ्रेंड्स ग्वालियर मेरठ जो है आप लोगों का ये तो बिहार में है ही नहीं आप लोगों का, है ना। तो जगदीशपुर या जो आरा के पास में पड़ता है आप लोगों का, वहां से ये बिलोंग करते थे बेसिकली। ये जब लड़ रहे थे उस समय इनकी उम्र जो है 80 साल की थी, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने फ्रेंड्स। और ये एक आप लोगों को लिस्ट दिया था, इसी लिस्ट में से क्वेश्चंस आए थे मैक्सिमम आप लोगों के। यहां आप लोग देख सकते हो जगदीशपुर से कौन लड़ रहा था, कुंवर सिंह और अमर सिंह यहां से लड़ रहे थे। और इनको जो है हराया किसने था, ये भी क्वेश्चन आया था आप लोगों का, विलियम टेलर और विंसेंट आयर, ठीक है। तो टेलर ये याद रखना है आप लोगों ने, विंसेंट टेलर, ठीक है, ये थे यहाँ पर में जगदीशपुर से लड़ रहे थे कुंवर सिंह, अमर सिंह। और ये लिस्ट आप लोगों की बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बताऊंगा, बताना चाहूंगा झांसी की रानी, ठीक है, ये जो है झांसी और ग्वालियर से लड़ रही थी, ठीक है, झांसी की रानी यहाँ पर में। और इसके अलावा इनको जनरल ह्यू रोज जो थे उन्होंने दमन किया था यहाँ पर में उनका, और उनको जो है आपका ग्वालियर के अंदर में उनकी मृत्यु हुई थी। इस क्वेश्चन को आप लोग बताइए फ्रेंड्स, इसका आंसर क्या होगा आपका, बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है, सभी लोग पढ़ेंगे जल्दी से, ठीक है।
बताइए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं इसका आंसर क्या होगा? Who associate who establish Indian Association in 1876? तो देखिए अगर हम लोग इसकी बात करेंगे फ्रेंड, तो इंडियन एसोसिएशन की स्थापना 1876 के अंदर में सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस ने की थी। कब की थी? 1876 के अंदर में। दो लोगों के नाम आप सभी लोग लिखिए जल्दी जल्दी से, ठीक है जी हाँ, ऐप के ऊपर में आ जाएगा आप लोगों का, जो जितनी भी आप लोगों की बैचेस है ना उन सभी के अंदर में यहाँ पर मैं पीडीएफ आपको पता ही है सारी की सारी आ जाती है आप लोगों की। तो यहाँ पर मैं देखिए फ्रेंड, सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस अठारह सौ छिहत्तर के अंदर में इन्होंने जो है इसकी बेसिकली स्थापना की थी। अठारह सौ छियासी में 1886 के अंदर में इसको कांग्रेस में मर्ज कर दिया गया था, इंडियन नेशनल कांग्रेस में मर्ज कर दिया गया था, ठीक है, ये भी याद रखना है आप लोगों ने। सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस जो है इसके संस्थापक है। नाउ फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में अगर हम लोग आगे बढ़े, यहाँ पर में विदेश में भारतीय राष्ट्रीय ध्वज प्रथम बार किसने फहराया था? बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और हम लोगों ने किया हुआ है। एंड कॉन्ग्रेचुलेशन फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का एक हजार प्लस लाइक्स आप लोगों ने यहाँ पर मैं सेशन के बीच में ही कर दिए, तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और आप लोगों की यही जो रिस्पॉन्स है मुझे यहाँ पर मैं मोटिवेट करेंगे कि आप लोगों के लिए और ज्यादा एफर्ट्स लिए जाए, ठीक है। पूरा सेशन देखना है आप लोगों ने, आप लोगों के लिए कुछ इंपॉर्टेंट सरप्राइज है जो लोग पूरा देखेगा यहाँ पर मैं, ठीक है। तो विदेश में भारतीय राष्ट्रीय ध्वज प्रथम बार किसने लहराया था? तो मैडम भिकाजी कामा ने। कब लहराया था उन्होंने? 1907 के अंदर में, जर्मनी में, ठीक है। स्टुटगार्ट नाम की जगह है जर्मनी के अंदर में, वहां पर में इन्होंने इसको फहराया था, ठीक है। तो जर्मनी के अंदर में उन्होंने फहराया था। आप देख सकते हो क्वेश्चन भी आपको करवाया हुआ है, आपको करवाया था वहीं से ये क्वेश्चन आया है। मैडम कामा ने भारत के जो तिरंगी स्वतंत्रता ध्वज को कहाँ फहराया था? 1907 में फहराया था मैडम भिकाजी कामा ने। मैंने आपसे कहा भी था एक नंबर आपको मिलेगा। इनको मदर ऑफ इंडियन रिवॉल्यूशन, भारतीय क्रांति की जननी कहते हैं। नोट करो इस चीज को आप लोग, भारत की क्रांत, भारतीय क्रांति की जननी किसको कहा जाता है, एक बार लिख दो यहां पर मैं सभी लोग। जो बच्चा अपनी एक्टिविटी करेगा ना फ्रेंड्स वो आगे निकलेगा। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर मैं आपको पढ़ाया हुआ क्वेश्चन आया है, यहाँ पर मैं आपको डायरेक्टली बताया था कि जो है किसने फहराया हुआ है, और क्वेश्चन आप देखिए यहाँ उसी से मिलता जुलता बिल्कुल क्वेश्चन आपका आया है। जिस बच्चे ने प्रैक्टिस की होंगी वो आराम से कर लेगा इसको। ओके, तो स्टुटगार्ट जर्मनी के अंदर में। अब ये क्वेश्चन आगे में आ सकता है, याद रखना है आप सभी लोगों ने, 66 BPSC में आया हुआ क्वेश्चन है आप लोगों का, ठीक है। नाउ इसके अलावा जो है फ्रेंड्स आप यहाँ देखिए ये स्लाइड थी जो पढ़ाया था आपको मैडम भिकाजी कामा, जिनको भारत के जो है यहाँ क्रांति की जननी कहते हैं, स्टुटगार्ट जर्मनी के अंदर में उन्होंने 1907 में तिरंगा फहराया था, उस पर वंदे मातरम लिखा हुआ था, ये भी याद रख सकते हो आप लोग, उस झंडे पे क्या लिखा हुआ था, वंदे मातरम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट फ्रेंड्स, अबुल कलाम आजाद के द्वारा किस पत्रिका को संपादित किया गया था? अबुल कलाम आजाद। तो अबुल कलाम आजाद जो कि भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे, आपको पता है सबसे कम उम्र के जो है ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे, ठीक है। 1923 में दिल्ली अधिवेशन के अंदर में सबसे लंबे समय, मतलब कि लगातार छह साल तक अध्यक्ष रहने का रिकॉर्ड इनके पास में है, 1940 से 1946 तक। तो अबुल कलाम आजाद, ठीक है। अल हिलाल नाम का जो था उन्होंने यहाँ पर में पत्रिका निकाली थी। तो अल हिलाल एक वीकली उर्दू न्यूज़पेपर था, मौलाना अबुल कलाम आजाद के द्वारा निकाला गया, ठीक है। ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछते हैं अल हिलाल न्यूज़पेपर किसने निकाला था, अल हिलाल, ठीक है। इसके अलावा एक याद और रख लो आप लोग, अल बलग, ठीक है, अल बलग नाम का भी उन्होंने निकाला था, अल ठीक है, बलग, इसको भी याद रख लो आप सभी लोग। बहुत कम लोग जानते हैं कि अल बलग नाम का भी एक न्यूज़पेपर था जो उन्होंने बहुत कम समय के लिए निकाला था। तो अल हिलाल और अल बलग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दोनों याद रखो आप लोग, दोनों उन्हीं के हैं, अल हिलाल और अल बलग, ठीक है, अबुल कलाम आजाद के। अबुल कलाम आजाद का एनसीईआरटी बेस्ड आप लोगों को मैं फ्रेंड्स कुछ पॉइंट्स बता रहा हूँ। अबुल कलाम आजाद का जो जन्म है ये सऊदी अरेबिया के अंदर में हुआ था। सऊदी अरेबिया के अंदर में उनके जो पिता थे वो बंगाली थे, उनकी माता जो है वो अरब मूल की थी, ठीक है। और ये हिंदू मुस्लिम एकता के बहुत बड़े समर्थक थे, हिंदू मुस्लिम एकता के, ये भी याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। Next, Mahatma Gandhi and Bihar some reminiscences, ये क्वेश्चन कितने बार करवाया आप लोगों को, बार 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 ये क्वेश्चन करवाया है और आप देख सकते हो यहाँ पर मैं ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है, Mahatma Gandhi and Bihar some reminiscences के बारे में आप लोगों से क्वेश्चन, ठीक है। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जयप्रकाश नारायण, कर्पूरी ठाकुर, उपयुक्त में से एक से अधिक या कोई नहीं। तो ये लिखा है राजेंद्र प्रसाद ने, बार बार क्वेश्चन कराया आप लोगों को। देखिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने करवाया है, टीआरई के अंदर में आप लोगों से कहा था मैंने कि ये पूछा जाएगा आपके, ठीक है। तो Mahatma Gandhi and Bihar some reminiscences के लेखक कौन थे, अड़सठवीं BPSC में आया था, इंपॉर्टेंट भी लिखा था मैंने आपके लिए और ये क्वेश्चन आया है आप लोगों का, ठीक है। नाउ ऑल इंडिया किसान सभा के पहले अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? All India Kisan Sabha, very important question, all India Kisan Sabha. आप लोगों को फ्रेंड्स ऑल इंडिया किसान सभा के बारे में पता होना चाहिए, आप लोगों को बिहार प्रोविंशियल कांग्रेस के बारे में भी पता होना चाहिए, ठीक है। तो आप लोगों का ऑल इंडिया किसान सभा, इसकी स्थापना जो है 1936 के अंदर में की गई थी और स्वामी सहजानंद सरस्वती जो है, ठीक है, स्वामी सहजानंद सरस्वती ये इसके, ठीक है, पहले अध्यक्ष थे। तो 1936 में लखनऊ के अंदर में इसको फॉर्म किया गया था, वेरी इंपॉर्टेंट, इसको लिखो सभी लोग, ऑल इंडिया किसान सभा लिखेंगे, हर कोई क्या लिखेगा, ऑल इंडिया किसान सभा, ठीक है। ऑल इंडिया किसान सभा 1936 में लखनऊ में इसकी स्थापना हुई थी, स्वामी सहजानंद सरस्वती इसके अध्यक्ष थे, पहले अध्यक्ष, याद रखना आप लोगों ने। सेक्रेटरी कौन थे, एनजी रंगा, ठीक है, एनजी रंगा इसके इसके सचिव थे, सेक्रेटरी थे इस इसके। तो मान लो कि कोई बहुत ज्यादा हाई क्लास क्वेश्चन पूछना हुआ तो ये सेक्रेटरी वाला क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मैं लिख देता हूँ यहाँ पर मैं, मैं क्योंकि मैं इस बारे में बहुत ज्यादा श्योर हूँ कि ये क्वेश्चन बन सकता है आप लोगों का कि ऑल इंडिया किसान सभा के पहले सेक्रेटरी कौन थे, एनजी रंगा, ठीक है, एनजी रंगा। नाउ फ्रेंड्स, अब अगर मैं बात करूँ आप लोगों से आ, आ, इस क्वेश्चन के अलावा क्या पूछा जा सकता है, तो बिहार प्रोविंशियल किसान सभा बीपीकेएस कब स्टार्ट हुई थी, ये आप लोगों से क्वेश्चन बन सकता है। तो इसका भी आंसर कर देंगे आप सभी लोग, क्योंकि ये क्वेश्चन आया हुआ है आप लोगों का। बिहार प्रोविंशियल किसान सभा, जिसको आप लोग हिंदी में बिहार प्रांतीय किसान सभा भी बोलते हो आप लोग, बिहार प्रांतीय किसान सभा, तो उन्नीस सौ उनतीस के अंदर में इसकी स्थापना हुई थी। और आप लोगों को ये जानकर खुशी होगी फ्रेंड्स कि उसके अंदर में भी स्वामी सहजानंद सरस्वती जो है उन्होंने ही इसकी स्थापना की थी। तो बिहार प्रांतीय किसान सभा उन्नीस सौ उनतीस में थी और इसकी स्थापना भी स्वामी सहजानंद सरस्वती ने ही की थी, ठीक है, सहजानंद सरस्वती ने, ओके। तो दोनों में ही स्वामी सहजानंद सरस्वती याद रखेंगे आप सभी लोग, ओके।
एक और क्वेश्चन आप लोगों को बन सकता है, अगर आप लोग चाहो तो मैं बता दूं, कितने लोग चाहते हैं कि एक एक पॉइंट और बता दूं जो BPSC के अंदर में आया हुआ है आप लोगों का। अगर आप लोग रेडी हो तो मैं बताने के लिए भी आप लोगों को रेडी हूँ। जल्दी बताइए कितने लोग चाहते हैं, ठीक है, हाथ ऊपर कर देंगे यहाँ पर मैं जल्दी, क्योंकि देखिए मैं यहाँ पर मैं हूँ आप लोगों का पेपर यहाँ क्लियर करवाने के लिए। एक है फ्रेंड्स किसान सभा मुंगेर के अंदर में, किसान सभा, किसान सभा मुंगेर के अंदर में, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मुंगेर में, ठीक है। 1922 में क्वेश्चन बनेगा, 1922 में मुंगेर में किसान सभा की स्थापना किसने की थी, ठीक है, तो मोहम्मद जुबैर और श्री कृष्ण सिंह, ठीक है, तो मोहम्मद जुबैर, ठीक है, मोहम्मद जुबैर एंड श्री कृष्ण सिंह, श्री, ठीक है, श्री कृष्ण सिंह जो आपके बाद में जाकर जो है पहले मुख्यमंत्री भी बने श्री कृष्ण सिंह, इन्होंने इसकी स्थापना की थी। ये क्वेश्चन बन सकता है कि किसान सभा जो मुंगेर में 1922 में बनाई गई थी उसके अध्यक्ष कौन थे, तो मोहम्मद जुबैर एंड श्री कृष्ण सिंह। याद रहेगा आप सभी लोगों को ये चीज। चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर में हम लोग नौ सौ बहत्तर बच्चे यहाँ पर में जुड़ चुके हैं हमारे साथ में, साढ़े ग्यारह सौ लाइक्स आपने कर दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। जल्दी जल्दी से जितना ज्यादा आप रिस्पॉन्स दोगे ना उतना मैं एनर्जी से आप लोगों को पूरे के पूरे क्वेश्चन करा दूंगा। अखिल भारतीय किसान सभा का पहला सत्र सहजानंद सरस्वती के द्वारा अध्यक्षता में कहाँ आयोजित हुआ था? एमपीपीसीएस का क्वेश्चन लीजिए। अब आप लोगों के लिए कौन, आप लोगों के लिए जो है ना यहाँ पर मैं आ रहा है मोटिवेशन ही मोटिवेशन। जल्दी बताओ, लखनऊ में आयोजित हुआ था, ठीक है। आप देख रहे हो कितने सारे जगह पे आप लोग जो है exam को क्लियर कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, पटना महिला विश्व महाविद्यालय की स्थापना जो है आपको बताना है फ्रेंड्स कि कहाँ हुई थी, ठीक है, कब हुई थी महिला, पटना महिला महाविद्यालय की स्थापना पटना में हुई होगी, लेकिन कब हुई थी? पटना महिला महाविद्यालय कब स्थापित हुआ था? बहुत बढ़िया, आप लोगों की देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आने स्टार्ट हो गए आप लोगों के, तो उन्नीस सौ चालीस के अंदर में जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना की गई थी पटना महिला जो महाविद्यालय आप लोगों का, ठीक है, उन्नीस सौ चालीस के अंदर में। और इसके जो है इसको पटना विमेंस कॉलेज के नाम से भी जाना जाता है आप लोगों का, पटना विमेंस कॉलेज के नाम से इसको जानते हैं। और एक बिशप थे, ठीक है, बीजे सुलिवन उनका नाम था, ठीक है, बीजे सुलिवन, लिख भी देता हूँ आप लोगों के लिए, बी जे सुलिवन, सुलिवन उनका नाम था जिन्होंने इसकी स्थापना की थी, बीजे सुलिवन, ठीक है, पटना महिला महाविद्यालय की, ठीक है, याद रहेगा आप सभी लोगों को, इंपॉर्टेंट है, exam के अंदर में पूछते हैं आप लोगों से, ठीक है। चलिए 1940 में पटना महा महिला कॉलेज की स्थापना निम्नलिखित में से किस सोसाइटी द्वारा की गई थी? अब देखिए ये क्वेश्चन अगर आप लोगों से आ जाए, ठीक है, तो क्या क्वेश्चन बनेगा आप लोगों का, क्योंकि अब ये क्वेश्चन आया है तो भाई आगे के लिए भी हम लोग तैयार रहेंगे इस तरह के क्वेश्चंस के लिए, है ना। बन सकता है कि नहीं बन सकता आप लोगों का क्वेश्चन कि 1940 में पटना महिला कॉलेज की स्थापना निम्नलिखित में से किस सोसाइटी के द्वारा की गई थी? बताओ जल्दी जल्दी से आंसर इसका क्या होगा। Sisters of the Apostolic Carmel, ठीक है, बताओ जल्दी से क्या होगा आपका? Sisters of the Apostolic Carmel नाम की जो संस्था थी उसने इसकी स्थापना की थी, एपोस्टोलिक कॉर्मेल की बहनें। अगर आप लोग इसको हिंदी में बोलो तो इस तरीके से ही आप लोगों का हो जाएगा। तो इसकी स्थापना याद रखना है आप लोगों ने, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जाता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट पूछा जाता है आप लोगों से। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़े फ्रेंड्स। आप लोगों के आई होप आप लोगों को जो है आवाज़ जो है यहाँ पर मैं बराबर से आ रही होगी, जितने भी लोग जुड़े हुए हमारे साथ में, ठीक है। रिस्पॉन्स आप लोग यहाँ पर अपना अपना देते रहेंगे, जल्दी से हज़ार पार करना है और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं आप लोगों के मजबूत कंधों पर सौंप रहा हूँ, ठीक है। तो पटना वुमेन्स कॉलेज की स्थापना बीजे सुलिवन ने की थी, आप लोगों का ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। और ये फर्स्ट इंस्टीट्यूट था हायर एजुकेशन का बिहार के अंदर में महिलाओं के लिए। Which portfolio did Rajendra Prasad hold in the interim government? जो हमारी एक इंटरिम गवर्नमेंट बनी थी उसमें राजेंद्र प्रसाद के पास में कौन सा वाला जो है ये था, अंतरिम सरकार में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के पास कौन सा विभाग था? और ये क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स आप लोगों का बार बार अलग अलग एग्जाम्स के अंदर में पूछा जा चुका है। और ये आपको बता दूं कि B triple S C C G L prelims के अंदर में कितने लोग हैं जो एसएससी देना चाहते हैं, बिहार का, बिहार एसएससी देना चाहते हैं, उसके अंदर में भी ये क्वेश्चन आया था 2011 के अंदर में, और वहीं से ये क्वेश्चन आप लोगों का डायरेक्टली उठाया गया है। खाद्य और जो यहाँ पर में आपका कृषि मंत्रालय वो दिया गया था, तो प्रसाद मतलब फूड, प्रसाद, तो ये याद रख सकते हो आप लोग। रक्षा मंत्री जो है वो सरदार बलदेव सिंह थे, सरदार बलदेव, तो याद रखेंगे आप लोग बल, ठीक है, बल से जो है वो रक्षा होती है, तो बलदेव सिंह, सरदार बलदेव सिंह डिफेंस। तो इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ये याद रखना है आप लोगों ने, एग्जाम में पूछ सकते हैं। आपको बताना चाहूंगा फ्रेंड्स कि 2 सितंबर 1946 को अंग्रेजों ने, सेकेंड सितंबर, ठीक है, 1946 को इंटरिम गवर्नमेंट बनाई थी। अब ये क्वेश्चन आपका बन सकता है, देखो इंटरिम गवर्नमेंट मतलब ट्रायल बॉल, किसी ने क्रिकेट में ट्रायल बॉल खेली है क्या? कितने लोगों ने खेली है? वो बोलते भाई यार पहले ट्रायल बॉल डालिए एक, बस वैसा वाला कि जब तक के हम पावर ट्रांसफर कर रहे थे वो लोग हमको, उस समय के लिए एक जो है एक अंतरिम इंटरिम रूप से एक सरकार बना दी गई, ठीक है। हमारे लोगों के हाथ में धीरे धीरे पावर सौंपना उन्होंने स्टार्ट कर दिया था इंटरिम गवर्नमेंट। इस इंटरिम गवर्नमेंट के मुखिया थे जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, जो बाद में जाकर हमारे भारत के पहले प्रधानमंत्री भी बने, ठीक है। तो फूड एंड एग्रीकल्चर मंत्री बने थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद उस इंटरिम गवर्नमेंट के अंदर में, ये याद रखेंगे आप सभी, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में पूछ सकते हैं। नाउ फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हो यहाँ पर मैं ये क्वेश्चन आप लोगों को ऑलरेडी कराया हुआ है, ये डायरेक्टली आप लोग देखिए, ठीक है। आ, आप कि वर्ष 1946 में बनी अंतरिम सरकार में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के पास में कौन सा विभाग था, आपको क्वेश्चन करवाया हुआ है, ठीक है। कितने लोगों को याद है ये क्वेश्चन कराया था, हाथ ऊपर करके बता दो। क्लास लेनी है कैसे लूंगी सर? पूनम राजभर जी, देखिए बहुत ही सिंपल है, यहाँ पर मैं आप देख सकते हो seven six one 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 zero one one zero one nine six nine seven triple eight triple four, ये जो नंबर चल रहा है ना, ठीक है, आपके नीचे में भी यहाँ पर मैं चल रहा होगा ये number seven six one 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 zero one one zero one nine six nine seven triple eight triple four, इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर लो, सिंपल सी बात है, आपको मिल जाएगा, ठीक है। कॉल कर दो, अगर कॉल नहीं लगता है तो व्हाट्सएप कर दो, व्हाट्सएप करके रख दो, टीम आपको जरूर कॉन्टैक्ट करेंगी, या teaching pariksha एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो, teaching pariksha एप्लीकेशन, ठीक है। चलिए, और यहाँ देख सकते हो ये वो क्वेश्चन था जो मैंने आपको करवाया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़े। हमारे इसका आंसर आप लोग कर दिए होगे यहाँ पर, मैं मुझे पूरी उम्मीद है। ये लिस्ट अगर आपको चाहिए तो teaching pariksha ऐप पर आपको मिल जाएंगी फ्रेंड्स। teaching pariksha ऐप के ऊपर में आपके जितने भी कोर्सेस है ना, बिहार के जितने भी कोर्सेस है, चाहे वो आपका पीआरटी का हो, टीजीटी का हो, कोई भी कोर्स हो, उसके अंदर में किसी में भी चले जाइए आप लोग, वहां पर मैं आप लोगों को मिल जाएगा। ऐप के अंदर में आपको ये लिस्ट मिल जाएंगी। इन्फोग्राफिक्स करके हम लोग एक फोल्डर बना रहे हैं, उसके अंदर में हम इसको डाल दिया करेंगे इन्फोग्राफिक्स में। In which year all India women's conference was founded, ठीक है, आपको ये बताना है कि किस वर्ष ऑल इंडिया वुमेन कॉन्फ्रेंस की स्थापना की गई थी। 1923 के अंदर में, 1925 में, 27 में ऑल इंडिया वुमेन्स कॉन्फ्रेंस। तो देखिए ऑल इंडिया वुमेन कॉन्फ्रेंस जो है फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आ, ये स्टार्ट की गई थी आप लोगों की दिल्ली के अंदर में 1927 में, अंग्रेजों के समय में इसको स्थापित किया गया था महिलाओं की शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए। और आ, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि इसकी पहली अध्यक्ष कौन थी, ये भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो महारानी चिमनाबाई जो है इसकी पहली अध्यक्ष थी, महारानी चिमनाबाई, इंपॉर्टेंट है आप लोगों का, महारानी चिमनाबाई, ठीक है। तो <clears throat> ये जो है आप लोगों का जो गायकवाड़ प्रिंसली घराना था ना, ठीक है, बड़ो आपका, वहां से ये बिलोंग करती थी। तो ये याद रखना है आप लोगों ने, महारानी चिमनाबाई, आप लोगों को बता देता हूँ मैं। तो जो है उन्नीस सौ सत्ताईस के अंदर में इसकी स्थापना हुई थी पुणे के अंदर में, बाद में इसका जो है आप लोगों को शिफ्ट कर दिया गया था दिल्ली के अंदर में। और ऑल इंडिया वुमेन कॉन्फ्रेंस जो है ना आप लोगों की, एक चीज़ और आप लोगों ने याद रखना है कि महारानी चिमनाबाई, महारानी महारानी चिमनाबाई, चिमना चिमना बाई जो है वो इसकी फर्स्ट प्रेसिडेंट थी, फर्स्ट प्रेसिडेंट। ये क्वेश्चन आ जाए तो आप लोग याद रखोगे कि ऐसे भी बन सकता है। 1927 के अंदर में, ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है, पुणे में इसकी स्थापना हुई थी, बाद में इसको शिफ्ट कर दिया गया था दिल्ली के अंदर में। इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोगों का, ऑल इंडिया महिला कॉन्फ्रेंस। तो चलो एक बार रिवीजन कर लें हम लोग यहाँ पर मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी से क्या क्या हम लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। तो देखो आप लोगों से बोला गया कि पटना महिला जो महाविद्यालय है उसकी स्थापना कब हुई थी? पटना महिला महाविद्यालय, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। पटना महिला महाविद्यालय की स्थापना हुई थी 1940 में, ठीक है। ऑल इंडिया वुमेन्स कॉन्फ्रेंस की स्थापना कब हुई थी? ठीक है, तो ये हुई थी 1927 में। तो पहले कॉन्फ्रेंस हुई 1927 में, पुणे में इसकी कॉन्फ्रेंस हुई थी आप लोगों की, बाद में दिल्ली में इसको, इस संस्था को शिफ्ट कर दिया गया। उसके अलावा जो है फ्रेंड्स आप लोगों ने याद रखना है कि 1900, ठीक है, 1940 में पटना महिला कॉलेज की स्थापना हुई। दोनों के दोनों याद रखेंगे आप सभी लोग फ्रेंड्स, ठीक है, दोनों के दोनों पॉइंट। और आगे मैं आप लोगों को मैं बताता भी चलूंगा, ठीक है। ऑल इंडिया महिला कॉन्फ्रेंस की अध्यक्षता किसने की थी? महारानी चिमनाबाई ने, ठीक है, महारानी चिमनाबाई। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हमारे, ठीक है। अखिल भारतीय महिला कांग्रेस का गठन किस वर्ष किया गया था? देखिए यहाँ पर मैं यूजीसी नेट में आया हुआ क्वेश्चन, कितने बच्चे हैं जो यूजीसी नेट भी देना चाहते हैं? लीजिए, मोटिवेशन की परिकाष्ठा हो चुकी है अब आप लोगों के लिए। यूजीसी नेट के अंदर में हिस्ट्री में नाइन्थ अक्टूबर 2020 को ये क्वेश्चन आया था फर्स्ट शिफ्ट में, बताइए इसका आंसर क्या होगा। अखिल भारतीय महिला सम्मेलन जो है कब स्थापित हुआ था आपका?
तो आप देख सकते हो कि ये आप लोगों के लिए कितना यूजफुल सेशन है, ठीक है। तो 1927, ठीक है, एकदम ताल ठोक के एकदम गर्व के साथ में और एकदम कॉन्फिडेंस के साथ में आंसर करो सभी के सभी लोग, ठीक है। 1927 के अंदर में अखिल भारतीय महिला सम्मेलन आयोजित हुआ था महिलाओं के जो है यहाँ पर में सशक्तिकरण के लिए, तो A is the correct answer. Bengal विभाजन 1927, ठीक है, सोलह अक्टूबर 1905 को किस दिवस के रूप में मनाया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आप लोगों का। बंगाल विभाजन उन सोलह अक्टूबर 1905 को किस दिवस के रूप में मनाया गया था? और मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा फ्रेंड्स कि ये क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि आप लोगों का कोई पहली बार आया है करके, इससे related question D triple S B T G T के अंदर में आ चुका है आप लोगों का क्वेश्चन। ओके, तो ये क्वेश्चन जो है मैं टीम से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर वो क्वेश्चन आप लगा सको, मैं टीम को वो क्वेश्चन जो है जो है वो दे दे रहा हूँ वो क्वेश्चन आप लोगों का, क्योंकि ये क्वेश्चन आया हुआ है ऑलरेडी टीजीटी के अंदर में आप लोगों का, D triple S B TGT social studies female वाले 2018 में 16 अक्टूबर वाला शिफ्ट में ही आया था, जो सब्जेक्ट कंसर्न था उसमें आया था ये टीजीटी के अंदर में, ठीक है। तो बंगाल विभाजन जो है 16 अक्टूबर 1905 को लागू हुआ था। 16 अक्टूबर 1905 को क्या हुआ था? बंगाल का विभाजन किया था ना लॉर्ड कैनिंग ने, वो लागू हुआ था आप लोगों का। इसकी जो जो है फ्रेंड्स आप लोगों को बताना चाहूंगा कि इसको, ठीक है, लागू जो है करने की, मतलब बंगाल विभाजन का निर्णय की घोषणा कब हुई थी कि बंगाल का विभाजन किया जाएगा? वो घोषणा हुई थी 19 जुलाई को, 29 जुलाई, ठीक है, 29 जुलाई 1905 को घोषणा हुई कि हम जो है बंगाल का विभाजन करने वाले हैं। फिर 1 सितंबर 1905 को ये घोषित किया गया, 1 सितंबर 1905 को ये घोषित किया गया कि भाई एक तारीख हमने डिसाइड की है सोलह, सोलह अक्टूबर से ये लागू हो जाएगा, 16 अक्टूबर से लागू हो जाएगा। तो तीन तारीख आप लोगों को याद रखनी है। 19 जुलाई 1905 को घोषणा हुई कि हम बंगाल का विभाजन करेंगे। It's just like के समझ लीजिए कि आपकी जो है ना पहले शादी घोषणा हुई कि भाई अब तुम्हारी उम्र हो गई, अब तुम्हारी शादी कर देंगे हम करके, तो वो घोषणा हुई थी 19 जुलाई को। फिर फर्स्ट सितंबर को क्या हुआ कि आपके घर वालों ने जो है घोषणा कर दी कि भाई 16 तारीख को तुम्हारी शादी है। तो पहली बार जब उन्होंने डिसाइड किया था कि आपकी शादी करवा देंगे 19 जुलाई को, फिर उन्होंने जो है घोषणा की कि 16 तारीख को आपकी शादी होगी, वो कब घोषणा की थी? फर्स्ट सितंबर को। I hope analogy आपको समझ में आ गई होंगी। 19 जुलाई को निर्णय लिया गया, 1 सितंबर को घोषणा की गई कि 16 अक्टूबर से ये लागू हो जाएगा। तो देखिए कितना फास्ट फॉरवर्ड यहाँ पर मैं बढ़ रहे थे ये लोग आगे कंटिन्यूअसली, भाई ऐसा भी करना। और क्या बात है यार, 1100 प्लस बच्चे यहाँ पर मैं हो चुके हैं, मुझे पता ही नहीं चला, और 1325 प्लस लाइक्स यहाँ पर मैं आपने कर दिया। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। 16 अक्टूबर 1905 से जो है आप लोगों को क्या मान्यता दी गई थी? इंडिपेंडेंस डे था, रिपब्लिक डे था, ठीक है, मॉर्निंग कहा, वर्कर्स डे था। तो यहाँ पर मैं 16 अक्टूबर 1905 को जो है फ्रेंड शोक दिवस के रूप में मनाया गया था। मॉर्न डे, मॉर्न मतलब शोक, शोक दिवस के रूप में मनाया गया था, ये याद रखना है आप लोगों ने, शोक दिवस, ठीक है, शोक दिवस मनाया गया था आपका।
सर का पढ़ाया हुआ मिलता है एग्जाम में, जल्दी जल्दी से सब वीडियो देख लो। चलिए चलिए बिल्कुल Prakash, thank you very much. और ऐसे ही जो है फ्रेंड्स आप लोगों ने अच्छे से वीडियो देखना है, क्योंकि यहाँ पर मैं आप देखिए MP SC group C combined prelims के अंदर में क्वेश्चन आया हुआ था कि 16 अक्टूबर 1905 को कौन से रूप के मनाया गया था। अब आप लोग आंसर करेंगे इसका, ठीक है, इसका तो मैं आपको आंसर भी नहीं बता रहा, अब आप लोग बताओगे कि कौन सा दिन मनाया गया था इसको। बंगाल का विभाजन हुआ था, कौन सा दिन मनाया गया था, और बंगाल का विभाजन की तारीख हर कोई बच्चा लिख दो जल्दी से। मैं देखना चाहता हूँ कितने बच्चे जो है बंगाल विभाजन की तारीख यहाँ लिख सकते हैं। बंगाल विभाजन की तारीख जो है, ठीक है, सगाई, सगाई शादी और मुंह दिखाई का भी लगा सकते हैं। हाँ चलो, सगाई, सगाई जो है आपकी हुई थी, अ, मान लो 19 जुलाई को, ठीक है, शादी हुई समझ लो आपका 1 सितंबर को, और विदाई आपकी हो गई मान लो यहाँ पर मैं 16 अक्टूबर को। चलो शोक दिवस मतलब विदाई शोक दि-, हाँ विदाई में शोक होता है ना आपको, तो विदाई ऐसे भी मान सकते हो। 1917 के अंदर में चंपारण आने का निमंत्रण महात्मा गांधी को किसने दिया था कि महात्मा गांधी जी आओ चंपारण में, आइए पधारिए हमारे देश। और चंपारण के अंदर में तीन कठिया सिस्टम लागू था जिसके तहत किसानों से जबरदस्ती नील की खेती करवाई जाती थी। तो नील की खेती के खिलाफ राजकुमार शुक्ला, ठीक है, ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स, इन्होंने उनको बुलाया था, आमंत्रण दिया था। जेबी कृपलानी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद उनसे मिले थे, वो बात अलग है आप लोगों की कि राजेंद्र प्रसाद और जेबी कृपलानी जो है उनसे मिले थे पहली बार चंपारण आंदोलन के समय में, लेकिन आने का निमंत्रण किसने दिया था? आने का निमंत्रण जो है फ्रेंड्स आप लोगों ने रखना है कि राजकुमार शुक्ला ने दिया था। ये 67वीं BPSC में ऑलरेडी आ चुका क्वेश्चन है, आप लोग देख सकते हो, पढ़ाया हुआ क्वेश्चन आया है आपके एग्जाम में, ठीक है, पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है। तो गांधी जी को चंपारण आने का निमंत्रण किसने दिया था? सिक्सटीन्थ BPSC प्रीलिम्स में आ चुका क्वेश्चन है और आपको पढ़ाया हुआ है, ठीक है, तो आप देख सकते हो यहाँ पर मैं। और इसके अलावा अगर आप लोग जो है फ्रेंड्स आप लोग भी जुड़ना चाहते हो teaching pariksha के साथ में और TRE 3.0 की या एसएससी की जो भी आप तैयारी करना चाहते हो, ठीक है, तो आप लोग जो सिंपल नंबर चल रहा है आपका seven six one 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 zero one one zero one nine six nine seven triple eight triple four, इसके ऊपर में कॉल या व्हाट्सएप करके जानकारी हासिल कर सकते हो आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। चुप रहने की स्वतंत्रता भारत में किस प्रकार का अधिकार है? ठीक है, चुप रहना कभी-कभी जो है आप लोगों का अधिकार भी है, कभी-कभी मजबूरी बन जाती है। यहाँ पर में कितने पति लोग हैं यहाँ पर में, है क्या कोई पति बेचारा? ठीक है, पति है कोई? अ-, अपने पापा लोगों को तो देखा होगा आप लोगों ने, कभी-कभी भी रहना पड़ता है, चुप हो जाते हैं, कुछ भी ब-, बोल, बोल भाई बोल रहे तो ठीक है, तो ये अधिकार है उनका चुप रहने का, या फिर कभी-कभी जरूरी भी हो जाता है। देखो फ्रीडम ऑफ साइलेंस जो है फ्रेंड्स, ये आप लोगों का एक मूलभूत अधिकार है, फंडामेंटल राइट है। आर्टिकल नंबर 19 के अंदर में आपको जब भाषण देने का अधिकार दिया गया है ना, ठीक है, बोलने का अधिकार दिया गया है, तो उसी के अंदर में चुप रहने का अधिकार भी है आपका। तो अगर आप चुप हो, नहीं बोल रहे, या मैं नहीं बोल रही तुमसे आज, तुमने मेरे को जो है ना पायल नहीं दिलाई ना, मैं तो चुप रहूंगी, मैं नहीं बोल रही तुमसे। देखो बाजू वाले शर्मा जी देखो कितना अपनी पत्नी का ध्यान रखते हैं, डायमंड रिंग दिलाई थी, तो यहाँ पर मेरे को चांदी की नहीं दिला सकते। आए बड़े, शादी के पहले तो बहुत बोल रहे थे यह करूँगा तुम्हारे लिए, चांद तोड़ लेकर आ जाऊंगा, चांद का पत्थर नहीं ला पाए तुम एक बार मेरे लिए। मतलब चुप रहना है, चुप रहना है बोल के इतना बोल गई, इतना बोल गई, इंसान बोल रहा है कि भाई तेरा चुप रहने का भी तो अधिकार है, वो यूज करना।
ठीक है, तो चुप रहने का अधिकार आर्टिकल नंबर 19 में ही आता है। भाषण देने का अधिकार, बोलने का अधिकार और चुप रहने का अधिकार दोनों ही आप लोगों का जो है आर्टिकल नंबर 19 के अंदर में है, ये याद रखना है, मूलभूत अधिकार है आप लोगों का, ठीक है। चलिए चौदह सौ प्लस लाइक्स हो चुके हैं, बहुत बहुत शुक्रिया फ्रेंड्स आप लोगों का। और ऐसे ही अगर आप लोग पढ़ना चाहते हो तो सेशन को लाइक जरूर कर देंगे, और जिन लोगों ने भी teaching pariksha चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। दूरदर्शन का ध्येय वाक्य क्या है? भाई दूरदर्शन देख देख के बड़े हुए, ठीक है, अपन लोग तो दूरदर्शन देख देख के बड़े हुए, दूरदर्शन, ठीक है। ये पीआरटी देखिए, झारखंड पीआरटी के लिए जो है हमारा नाइन्टी नाइन रुपीज़ के अंदर में फ्रेंड्स हम लोगों ने आपको बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल करवा के दी है, ठीक है। तो आप लोग उससे जुड़ सकते हो। teaching pariksha जो है ना ग्रुप, उसके ऊपर में आ जाइए सिराज अहमद जी, उसमें मिल जाएगा। अगर आप लोग चाहते हो कि झारखंड का कोर्स लेकर आया जाए तो आप लोग जो है फ्रेंड्स seven six one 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 zero one one zero one या nine six nine seven triple eight triple four इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो, ठीक है। टीम को आप बता सकते हो या व्हाट्सएप कर दीजिए, आपको कर दे हो जाए। चलिए पीयू जी बोल रहे पंद्रह सौ प्लस करना है, बिल्कुल लाइक एंड लाइव दोनों करने हैं हमने। तो सत्यम शिवम सुंदरम, ये तो देख देख के बड़े हो, सत्यम शिवम सुंदरम जो है यहाँ पर मैं, ठीक है, उसका घोष वाक्य है। और आप लोग यहाँ पर मैं देख लीजिए, आपको पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है, ये danish sir इनको पहचान दो ना, danish sir देखिए यहाँ पर आप लोगों को पढ़ा रहे हैं, ये यहाँ पर आप देखिए दूरदर्शन का घोष वाक्य यहाँ पर मैं सत्यम शिवम सुंदरम आप लोगों को दिया हुआ है, सत्यम शिवम सुंदरम पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है, लिस्ट दिया आपको। और इस बार तो अब इस बार कोर्स में क्या किया जाएगा, अब इस बार से डिसाइड हमने किया है कि जो भी हम आपको लिस्ट देंगे इन्फोग्राफिक में, जैसे ये लिस्ट आपको दी है कोर्स में, तो अब हम जब भी ये लिस्ट देंगे उसके नीचे में जो है ना उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को भी डाला करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल ये लिस्ट मैंने आपको दी, तो ये लिस्ट आपको आसानी से याद हो जाए उसके लिए उस पर आधारित कुछ क्वेश्चंस को भी डाला जाएगा। कितने लोगों को लगता है ये बहुत ही अच्छा आइडिया है, हाथ ऊपर करके बता देंगे, ठीक है। तो इस बार इस बैच के अंदर में वो भी इंप्लीमेंट किया जा रहा है आप लोगों का, ठीक है, ओके, ये भी इंप्लीमेंट किया जा रहा है कि जब भी लिस्ट दी जाएंगी, ठीक है, वो दिया जाएगा आप लोगों को। देख सकते हो दूरदर्शन जो है फ्रेंड्स उसका सत्यम शिवम सुंदरम है। इसके अलावा आप लोगों से रॉ का पूछा गया था, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, कितने लोगों को याद है? धर्मो रक्षति रक्षितः, ये आप लोगों का टीआरई 1.0 के अंदर में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नाउ फ्रेंड्स, भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर में लोकेटेड है? भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आप लोगों की कहाँ पर में लोकेटेड है, ये आप लोगों को बताना है। तो भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको मिलेंगी गोवा के अंदर में, ठीक है, गोवा में, ठीक है। चलिए, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, कई सारे लोग जो है ना गैस ही नहीं कर पाएंगे अगर एजुकेटेड गैस लगाना हो। नहीं यार गोवा में तो नहीं यार, भगवान महावीर सेंचुरी टाइप की सेंचुरी नाम गोवा, लेकिन एक्चुअल में गोवा में ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। चलिए, तो भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है फ्रेंड्स गोवा के अंदर में है आप लोगों की। इसके अलावा जो है आप लोगों को बता दूं गोवा के अंदर में सलीम अली बर्ड सेंचुरी भी है, Salim Ali bird sanctuary, bird sanctuary.
ये भी याद रखना है, सभी लोग लिखिए, सलीम अली बर्ड सेंचुरी कहाँ पर में है? सलीम अली बर्ड सेंचुरी कहाँ पर में, हर कोई बच्चा लिखेगा। मेरे को आंसर चाहिए सलीम अली बर्ड सेंचुरी कहाँ है, और मेरे को आप लोगों से ये आंसर चाहिए सलीम अली नेशनल पार्क कहाँ पर में है, सलीम अली नेशनल पार्क। अभी के अभी आंसर चाहिए मेरे को, हर एक बच्चे से आंसर चाहिए आप लोगों से। Salim Ali bird sanctuary, Salim Ali national park कहाँ पर में? अगर सलीम अली बर्ड सेंचुरी बोले तो गोवा में, लेकिन सलीम अली नेशनल पार्क बोले तो जम्मू कश्मीर में, जम्मू एंड कश्मीर में मिलेगा आपको Salim Ali national park. Important है आप लोगों का, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए नाउ फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभयारण्य गोवा में स्थित है? एसएससी स्टेनोग्राफर में पूछा गया क्वेश्चन, लीजिए, ठीक है, जल्दी जल्दी से बताइए यहाँ पर मैं। तो डायरेक्टली आप लोग जो है यहाँ पर मैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर कर सकते थे फ्रेंड, बहुत ही ईजिली आप लोग इसका आंसर कर सकते थे, ठीक है, कि भाई सलीम अली कहाँ पर में है और नेशनल पार्क कहाँ पर में है और बाकी की चीज़ें जो है आप लोगों की वो कहाँ पर में है, ठीक है। चलिए आंसर जो है आप लोगों के कंटिन्यूअसली हमारे पास में आ रहे हैं, तो ऐसे ही आप लोग आंसर्स भी करते रहेंगे और, और भी जो क्वेश्चंस इसके ऊपर में बन सकते हैं आप लोगों के, वो भी सारे के सारे जो है क्वेश्चंस मैं चाहूँगा कि आप लोगों को यहाँ पर मैं करवा दिया जाए, ठीक है, सारे के सारे क्वेश्चन, जो भी क्वेश्चंस और आप लोगों के बन सकते हैं। वेरी गुड, बहुत बढ़िया फ्रेंड्स, आप लोगों के यहाँ पर मैं आंसर जो है कंटिन्यूअसली आ रहे हैं, ठीक है जी। तो भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है, गोवा के अंदर में है, ये आप लोगों ने कर लिया। किन्नार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अगर मैं बात करूँ आप लोगों से तो ये आप लोगों को मिलेगा केरला के अंदर में, केरला में, ठीक है। और Interview island wild life sanctuary, Interview, ठीक है, Interview island wild life sanctuary आपको मिलेगा अंडमान एंड निकोबार द्वीप के अंदर में। अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह का फ्रेंड सबसे बड़ा ये वन्य जीव अभ्यारण्य है, Interview island wild life sanctuary, ठीक है, Interview island wild life sanctuary. और दंडेली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है आप लोगों को मिलेगा फ्रेंड्स कर्नाटका के अंदर में, कर्नाटका, ठीक है, कर्नाटका में, दंडेली कर्नाटका में, ठीक है। अगर नाटक करोगे तो दंड मिलेगा आप लोगों को, दंडेली। इंटरव्यू, भाई इंटरव्यू लेना भाई, अंडमान निकोबार बुला लो यार, वहीं पे जाके मस्त पे मजे करते हुए आप लोग जो है इंटरव्यू दे दोगे। किन्नार, ठीक है, केरला के अंदर में है, और भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी गोवा के अंदर में। तो ये चारों के चारों आप लोग लिखिए, और मैं चाहूंगा कि इस क्वेश्चन को हम लोग जो है लास्ट में एक बार रख दे, ठीक है, एक बार जस्ट लास्ट में हम इसको रख देते हैं ताकि देखें कि कितने बच्चे ऐसे हैं जो इस पॉइंट को याद रख पाते हैं। चैलेंज एक्सेप्ट कर रहे हो, लास्ट में इसका आंसर करोगे, चारों के चारों मेरे को बताओगे आप लोग लिख कर, चैलेंज एक्सेप्ट। चलिए Deendayal Upadhyay is famous for, Deendayal Upadhyay किस चीज के लिए फेमस थे? ठीक है, तो देखिए फ्रेंड, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जो है आप लोगों को याद रखना है, भारतीय जनसंघ जो है, इसके जो है एक इंपॉर्टेंट नेता थे, उससे जुड़े हुए थे यहाँ पर में। भारतीय जनता पार्टी जो है ना, आज आप जो भारतीय जनता पार्टी देखते हो, पहले उसका नाम था, ठीक है, भारतीय जनसंघ। तो बीजेपी का पूरा पूर्व जन्म में नाम क्या था, ठीक है, आप लोगों का जनसंघ, बी भारतीय जनसंघ, बीजेएस, भारतीय जनसंघ। तो भारतीय जनसंघ से ही भारतीय जनता जो दल है या भारतीय जनता पार्टी है उसका उदय हुआ है। तो ये भारतीय राजनीतिज्ञ थे आप लोगों के, ये याद रखेंगे आप लोग। और इनका क्या मानना था यहाँ पर में, ठीक है, किस चीज़ को ये बेसिकली यहाँ पर में मानते थे, ठीक है, किस चीज़ के अंदर में इनकी आस्था थी पंडित है दीनदयाल उपाध्याय की, बताइए। ये यहाँ पर मैं आपको दिया गया, कम्युनिज्म में, कैपिटलिज्म में, integral humanism. Deendayal Upadhyay is famous for communism, capitalism, integral humanism या किस चीज़ के लिए? और मैं आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स कि जो कंसेप्ट है ना इंटीग्रल ह्यूमनिज्म वाला, ये आप लोगों का, ठीक है, ये दिया ही इनके द्वारा गया था सोलह सौ पैंसठ के अंदर में, जनसंघ के समय में, ठीक है। तो आप लोगों को याद रखना है कि एकात्म मानववाद, इंटीग्रल ह्यूमनिज्म का जो कंसेप्ट है, इसके प्रणेता ही है दीनदयाल उपाध्याय। 1965 के अंदर में इन्होंने अपना ये कंसेप्ट जो है वो दुनिया के सामने रखा था, दीनदयाल उपाध्याय। भारतीय जनसंघ के सबसे बड़े नेता आप लोग बोल सकते हो कि दीनदयाल उपाध्याय थे, ठीक है। बीजेपी इसी वजह से जो है बीजेपी की बहुत सारी योजनाएं जो दीनदयाल उपाध्याय के नाम पर होती है आप लोगों की, तो इंटीग्रल ह्यूमनिज्म का कंसेप्ट जो है इन्होंने दिया था, ठीक है। चलो, इंपॉर्टेंट पॉइंट exam के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स आप लोगों का, ठीक है। और वो कम्युनिज्म और कैपिटलिज्म दोनों के विरोध में थे, उसके विरोध में थे, कैपिटलिज्म को भी नहीं मानते थे, कम्युनिज्म को भी नहीं मानते थे। उनका मानना था कि भाई दोनों के बीच का रास्ता निकालो करके। खुदाई खिदमतगार आंदोलन को किसने नेतृत्व किया था? खुदाई खिदमतगार आंदोलन बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला है आपका, खुदाई खिदमतगार आंदोलन। जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा आपका, खुदाई खिदमतगार आंदोलन। जल्दी जल्दी से सभी के सभी लोग। तो खुदाई खिदमतगार आंदोलन की बात करेंगे फ्रेंड, तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती कहाँ से आ गए? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो है आप लोगों को पता है फ्रेंड, ये सूफी संत थे, ठीक है, सूफी संत कहाँ है इनकी दरगाह कहाँ है ये बता दो आप मेरे को, दरगाह कहाँ है इनकी? खान अब्दुल गफ्फार खान जो है ये आंसर हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है, खान अब्दुल गफ्फार खान। सर सैयद अहमद खान ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो है उसके संस्थापक है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के। तो खान अब्दुल गफ्फार खान, ठीक है, एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है और ये सीटेट में भी आ सकता है, ये याद रखना आप सभी लोगों ने फ्रेंड्स कि खान अब्दुल गफ्फार खान उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस से बिलोंग करते थे। आपसे ऑप्शन में क्या दिया जाएगा, खान अब्दुल गफ्फार खान के बारे में क्या सही है? ये पश्तून लीडर थे, बंगाल से बिलोंग करते थे, इनको बादशाह खान के नाम से भी जाना जाता था। More than one of the above, none of the above.
अरे भाई पश्तून लीडर थे, सही बात है, बादशाह खान के नाम से जाना जाता है, वो भी सही बात है, लेकिन नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस से बिलोंग करते थे, ना कि बंगाल से। अब ये नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस कहा जाएगा सर, आपके दिल में बना दूंगा यहाँ पर मैं, मैं भारत, क्योंकि वैसे भी आपके दिल में भारत बसता था तो बना देता हूँ यहाँ पर मैं। यहाँ पर मैं जो है ना friends north west frontier province था आप लोगों का, आज पाकिस्तान में पड़ता है यहाँ पर में, इधर में, ठीक है, और बंगाल यहाँ पर में, तो यहाँ से नहीं थे, वो यहाँ से थे, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत, ठीक है, याद रहेगा आप लोगों को, उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत। ये पख्तून जो थे ना, पश्तून जो नेता लोग थे उनसे बेसिकली बिलोंग करते थे, उन जनजाति के नेता थे ये, बादशाह खान के नाम से जाना जाता था। और पहले विदेशी, ठीक है, जिनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया, तो फर्स्ट फॉरेनर जिनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया वो कौन थे? खान अब्दुल गफ्फार खान। दूसरे नंबर पे कौन थे, कोई मेरे को बता दे, मान जाएंगे आप लोगों को, ठीक है। दूसरे नंबर पे कौन थे, जल्दी बताओ, दूसरे नंबर पे कौन थे? क्योंकि केवल दो ही लोग ऐसे हैं जिनको भारत रत्न दिया गया है विदेशियों में। कौन सा राज्य सर्वाधिक बाजरा उत्पादित करता है? बाजरा, बाजरा मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि जो बाजरा है, मिलेट्स है आप लोगों का, इनको भविष्य की जो है खुराक या भविष्य का जो है धान कहते हो आप लोग, ठीक है, मील ऑफ द फ्यूचर. तो आप लोग बताइए यहाँ पर मैं इसका आंसर क्या होगा आप लोगों का? हरियाणा, राजस्थान, पंजाब, उपरोक्त में से एक से अधिक, उपरोक्त में से कोई नहीं। मैं आप लोगों को थोड़ी सी बात बताता हूँ बाजरा के बारे में, फिर आप लोग एजुकेटेड गेस लगाना। चैलेंज एक्सेप्ट करते हो? मैं हिंट दूं, दो तीन हिंट देता हूँ। देखो बाजरा जो है ना, इसके बहुत ज्यादा चोचले नहीं है। ये बोलता भाई कम पानी में भी उग जाऊंगा, ठीक है, रेतीली और पथरीली जमीन में भी उग जाऊंगा, रेतीली या पथरीली जो जमीन है उसमें भी, ठीक है, उग जाऊंगा, ठीक है, मध्यम वर्षा होंगी तो भी चलेगा सर, कोई बात नहीं, बस सर मेरे को उगा दो, ठीक है। बताओ अभी, अब तो बता दिया आप लोगों को मैंने, हम्म, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? सिंपल सी बात है, राजस्थान हो जाएगा आप लोगों का, क्योंकि राजस्थान में उसके उगने की सारी की सारी जो है वो जितनी भी संभावनाएं थी, जो सारी चीजें थी, वो कितने लोगों ने हिंट के बाद में आंसर लगाया, मतलब वो समझदार लोग हैं, उनके दिमाग की बत्ती जो है वो चलती है दिमाग, और वो बहुत इंटेलिजेंट लोग हैं, वो आगे जाकर बहुत तरक्की करेंगे जिस जो हिंट को पहचान लेता है। हाथ ऊपर कर देंगे जल्दी जल्दी से, किसने हिंट को पहचान लिया था। उसके अलावा जो है फ्रेंड राजस्थान के बाद में जो है वो महाराष्ट्र, हरियाणा, गुजरात और उत्तर प्रदेश आता है आप लोगों का। बाजरा जो है ये जो है बंजर जो ज़मीन होती है आप लोगों की, सूखी ज़मीन होती है, फर्टिलिटी जिसकी कम है, कम उपजाऊ है, वहाँ पर में उग जाता है। बस टेम्परेचर इसको ज़्यादा चाहिए होता है, गर्मी चाहिए इसको, ठीक है। भारत में बाजरे का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? ओ ट्रिपल एस सी, ठीक है, उड़ीसा एसएससी के अंदर में आया हुआ क्वेश्चन लीजिए, तो कर लो बात, ठीक है, उड़ीसा एसएससी के अंदर में भी पूछ लिया, ठीक है, और 2017 में ही पूछ लिया था, इसी वजह से कहता हूँ, ठीक है, danish sir से कहो आप लोग, मैं आप लोगों को एक एडवाइस दे रहा हूँ, ठीक है, danish sir से कह देना, आप की बात सुनते हैं, कह देना danish sir.
ये अलग अलग नाम के जो भी आए हैं, एक दो सेशन ले लो ऐसे और सारे करवा दो सर, क्योंकि देखो क्वेश्चन वहीं से आते हैं, आप लोग खुद देख सकते हो क्वेश्चन आया हुआ था वहाँ से, ठीक है। जब भी मिले Danish sir कहीं पे या कहीं पे आपकी बात हो तो बता देना, मैं आपको देखो चुपके से बता दे रहा हूँ। बाजरा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, तो राजस्थान है, खत्म हो गई बात यहाँ पर मैं आप लोगों को। Which the type of rocks which contain fossils, अब बताओ ये सीटेट में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, सीटेट में आया हुआ क्वेश्चन आप लोगों का, ठीक है। तो आंसर क्या होगा, sedimentary rock, metamorphic rock, igneous rock, एक ही प्रकार की चट्टान है जिसमें आप लोगों को जो है फॉसिल्स मिल सकते हैं। एनसीईआरटी आठवीं कक्षा की जो है आप लोगों की ज्योग्राफी की पुस्तक में दिया हुआ है क्वेश्चन ये, ठीक है। तो आंसर आप लोगों का हो जाएगा सेडिमेंट्री रॉक, अवसादी चट्टान। अवसादी चट्टान जो है ये परत दर परत बनती है, परतदार चट्टान होती है, ऐसी layer layer layers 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 होती है। अब लेयर के बीच में जो है वो फॉसिल्स वगैरह कई बार फंस जाते हैं, जीवाश्म फंस जाते हैं, इसकी वजह से जो है वो फॉसिल्स किस में पाया जाएगा आप लोगों का, भाई जो परतदार है, ठीक है, उसी में फंसेगा ना आप लोगों का। ओके, ये आप लोगों का आंसर हो जाएगा, ये याद रखेंगे आप लोग। सर डी क्यों नहीं होगा इसका आंसर, भाई राजस्थान सबसे बड़ा उत्पादक है, सबसे बड़ा वाला पूछा है ना आपसे यहाँ पर मैं, ठीक है, इसी वजह से जो है आपका होगा यहाँ पर मैं। और यहाँ पर मैं भी सर्वाधिक बाजरा उत्पादित करता है कौन सा वाला, तो सर्वाधिक राजस्थान करता है, बस खत्म हो गई बात। सर्वाधिक पूछा है ना, जब सब सर्वाधिक पूछा है तो ऑब्वियस सी बात है एक होगा। आपके घर में, ठीक है, आप तीन भाई बहन हो, सबसे बड़ा कौन है, सबसे बड़ा पूछा जाए कि सबसे बड़ा कौन है, तो सबसे बड़ा दो थोड़ी होंगे, एक ही होगा ना सबसे बड़ा उन तीनों में से सबसे बड़ा होगा। Oxbow lakes are found in, oxbow lake कहाँ पर भी मिलती है आप लोगों को? ऑक्सबो लेक या फिर चाप झील का मतलब होता है ऐसा नदी जब आती है ना पहाड़ों से निकलती है तो लहराते बलखाते हुए जाती है, गली में अपने देवर की बारात लेके, ऐसे मतलब इस तरीके से कुछ तो भी, ओके, ऐसे चलती है। कई बार क्या होता है ना, ऐसा चलते चलते उसकी, ऐसा चलते चलते बहुत ज़्यादा कमर में लचक लग जाए, ऐसा ऐसा, ठीक है। और फिर क्या होता है कि वो यहाँ से बहने लगती है, इधर साइड से, इधर साइड से बहने लगती है ऐसा। अब यहाँ पर मैं क्या हो गया, यह लचक लग गई, इधर से बहने लगी और ये एरिया जो है अलग हो गया। अब यहाँ पर मैं बन गया आप लोगों का झील एक, ये ऐसे, ठीक है, गोखुर झील भी बोलते हैं इसको, ऑक्सबो लेक भी आप लोग कहा जाता है, चाप झील भी बोला जाता है। तो नदी के इसमें मोड़दार मोड़ ज़्यादा ही बन जाए तो उससे होता है। और ये कहाँ पर में होता है आप लोगों को पता है आप लोगों को, ठीक है, ठीक है, हिमनदों में, नदी घाटियों में, ठीक है, रिवर वैलीज के अंदर में, रेगिस्तानी इलाकों के अंदर में कहाँ होता है आप लोगों का। तो जो रिवर वैलीज होती है आप लोगों की, ठीक है, वहाँ पर मैं आप लोगों को देखने को मिलेगा। राजस्थान वगैरह के अंदर में आप लोगों को नहीं देखने के लिए मिलता है आप लोगों को, डेजर्ट में भी देखने के लिए नहीं मिलेगा। डेजर्ट में तो नदियाँ होती नहीं है यहाँ पर में, कमरिया लचक जाती है बिल्कुल। तो आंसर आप लोगों को होगा रिवर वैली, नदी घाटियाँ जो होती है, नदी जहाँ से बहती है ना वहाँ पर में, प्लेन वाला जो इलाका होता है आपका, रिवर वैलीज या रिवर जो प्लेन्स है वहाँ पर में आपको ज़्यादातर देखने के लिए मिलती है। जैसी ही नदी पहाड़ों से निकलती है, इधर इधर से, इधर इधर से, ऐसे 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 गोल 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 घूमते हुए आगे बढ़ती है आप लोगों की, ठीक है। तो आंसर आप लोगों का जो है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इसको याद रखना है आप ये इस तरीके से होता है। देखिए यहाँ पर मैं उप्स एक्सक्यूज के, ठीक है, वो यहाँ से बहने लगेंगी और ये देखो ऑक्सबो लेक अलग हो गया। जब आप लोग कभी प्लेन वगैरह से जाओगे ना तो आप लोगों को बहुत सारी जगह पे देखने के लिए मिलेंगी ऑक्सबो लेक्स, चाप झील।
Home state of one horn rhino is, ठीक है, एक सींग वाले गेंडे का होम स्टेट कौन सा है, जल्दी बताओ आप लोग। 1648 लाइक्स आप लोगों ने कर दिए फ्रेंड्स, बहुत बहुत शुक्रिया। और 1300 के करीब लोग यहाँ पर मैं देख रहे हैं, आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जो भी बच्चे teaching pariksha के कोर्स के साथ में जुड़कर अपनी TRE 3.0 की तैयारी अभी से करना चाहते हैं या जो भी आप करना चाहते हो, आप लोग seven six one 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 zero one nine six nine seven triple eight triple four इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो फ्रेंड्स, या फिर डायरेक्टली teaching pariksha ऐप डाउनलोड कर लो, आपको सारी चीज़ें मिल। हसरत जहाँ बोल रहे हैं सर मैंने आपसे BPSC TRE 1 की exam दी थी और मेरा हसरत जहाँ जी बिल्कुल thank you और ऑलवेज वेलकम। एक बार बता देंगे आप कौन से डिस्ट्रिक्ट में हो अभी आजकल। Home state of one horn rhino is, ठीक है, तो भाई कौन सा है? आसाम है, आसाम काजीरंगा आप लोगों को पता है फ्रेंड्स, काजीरंगा नेशनल पार्क जो है वहाँ पर मैं आप लोगों का 90% जो है आप लोगों के वन हॉर्न राइनोज वहीं पे मिलेंगे आपको, एक सींग वाला गेंडा। आप लोगों ने जो है कोचिंग कर करके इनको मार मार के जो है इनकी संख्या को बहुत कम कर दिया है। इंडियन राइनो या वन हॉर्न राइनो के नाम से जाना जाता है, आसाम में है, काजीरंगा नेशनल पार्क के अंदर में इसको संरक्षित किया गया है, ठीक है, ये याद रखेंगे आप सब। नेक्स्ट आसाम में, और आप लोग देखिए ये यहाँ पर में हिस्टोरिकली यहाँ पर भी इतने एरिया में पाए जाते थे, बट आप लोगों ने इसका शिकार कर करके कर करके कर करके तो इतने जो ये ब्लैक कलर के आपको एरियाज दिख रहे हैं बस वहीं पे आपने संरक्षित कर दिया है, वो भी सबसे ज़्यादा आसाम के अंदर में ही मिलेंगे। अच्छा ये यहाँ पर मैं लगा भी दिया है टीम ने, चलो thank you very much. Hasrat Jahan ने यहाँ पर मैं लिख दिया है, तो बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ पर मैं टीम हमारी प्रॉम्प्ट है, वेरी मच। हसरत जहाँ जी आप प्लीज़ ये भी बता दीजिएगा कि कौन सा वाला district. The largest bauxite producer, ये भी बताओ आप लोग इसका आंसर क्या होगा। सबसे बड़ा बॉक्साइट प्रोड्यूसर कौन सा है? The largest bauxite producer, Africa, Brazil, Australia. तो सबसे बड़ा बॉक्साइट प्रोड्यूसर जो है फ्रेंड्स ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, वो है आप लोगों का ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया कितने परसेंट लोगों ने आंसर किया है? 80% लोगों ने सही आंसर किया है, ऑस्ट्रेलिया। चलो अब मेरे को बताओ भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट प्रोड्यूसर कौन सा है? भारत में कौन सा राज्य है जो सबसे ज्यादा बॉक्साइट प्रोड्यूस करता है? आंसर बताओ आप लोग, चलो, क्योंकि अब ये नेक्स्ट टाइम ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आप लोग, ठीक है। चलिए कोई देखिए जो भी है आप लोग जो है आप लोगों के लिए बहुत एक अच्छा सरप्राइज है। जितने भी बच्चे जुड़े गए रह गए ना यहाँ पर मैं, जैसे ही अभी मैं बस 15-20 मिनट में आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वाली अनाउंसमेंट करने वाला हूँ, क्योंकि उन्हीं बच्चों के लिए जो बच्चों ने पूरा लेक्चर अच्छे से देखा है उन बच्चों के लिए, तो 15-20 मिनट आप लोग अच्छे से ऐसे ही देखते रहिए। मैं कभी भी बीच में एक अनाउंसमेंट आप लोगों के लिए करूंगा, केवल आप लोगों के लिए। तो ऑस्ट्रेलिया विश्व में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक है। यह सोना, हीरा, लौह अयस्क और टीन, निकेल का अग्रणी उत्पादक है। तांबा, सीसा, जस्ता, मैग्नीज में भी संपन्न है। तो ऑस्ट्रेलिया जो है फ्रेंड्स ये आपको याद रखना है। और ये एनसीईआरटी का स्क्रीनशॉट है, लीजिए आप लोगों के लिए लगा दिया टीम ने। भारत की अगर मैं बात करूं आप लोगों से, तो भारत के अंदर में सबसे बड़ा जो है बॉक्साइट का उत्पादक है, ये सीटेट में पूछा था पेपर वन के अंदर में, उड़ीसा राज्य है, उड़ीसा। देखो दो चीज है, बहुत इंपॉर्टेंट वाली बात बता रहा हूँ, ध्यान से सुनेंगे सभी लोग। उड़ीसा, ठीक है, अगर आपसे बोले कि बॉक्साइट का, बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है, ठीक है, बॉक्साइट का, तो याद रखना उड़ीसा। बॉक्साइट से ही निकलता है एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम ये सभी को पता है, एल्यूमिनियम किससे निकलता है? एल्यूमिनियम किससे निकलता है? बॉक्साइट से निकलता है। ये पता है कितने लोगों को पता है? हाथ ऊपर कर दो। बॉक्साइट से ही एल्यूमिनियम निकलता है। तो एल्यूमिनियम का भी सबसे बड़ा उत्पादक उड़ीसा ही है, ऐसे याद रखना था आप लोगों ने। मैं कई सारे लोगों को बताता हूँ बार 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 वो लोग बॉक्साइट याद रखते तो फिर एल्यूमिनियम नहीं रखते, ठीक है, ये याद रखना है आप सभी। नेक्स्ट देखिए, विश्व में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा है? एसएससी सीएचएसएल टीयर वन के अंदर में पंद्रह मार्च दो हज़ार तेईस वाली शिफ्ट में आया था ये क्वेश्चन। लीजिए वहां से आ गया आप लोगों का। ओके, BPSC TRE 3.0 की तैयारी के लिए कोर्स कब से मिलेगा? स्मिता पांडे जी मिलना स्टार्ट हो चुका है, ठीक है, कोर्स स्टार्ट हो चुका है। आप जो है नीचे में जो नंबर चल रहा है ना उसके ऊपर में कॉल करके आप जो है जुड़ सकते हो। जितना ज़्यादा लंबा समय मिलेगा आपको उतना ज़्यादा आप पढ़ाई कर पाओगे यहाँ पर मैं। एकता मिश्रा जी आ चुकी है, क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है, आप जो है वहाँ पर मैं कर सकते हो, ठीक है। कल जो है जीके का जो है जनरल स्टडीज़ के अंदर में करंट अफेयर्स की जो आपकी क्लास है, ठीक है, वो होने वाली है, ताकि फिर यहाँ से हम लोग मंथली बेसिस के ऊपर में कर सके, क्योंकि मैंने आपको बताया हुआ है कि एक साल का पूरा करंट अफेयर जो है हम लोग उसको करेंगे यहाँ पर। आपसे बैठी थी पी टू में पढ़कर सेल्फ स्टडी और सर दोनों को मिलाकर जॉब लग गई, इनर वॉइस की भी लग गई हुई है। कंग्रेचुलेशन। बॉक्साइट जो है फ्रेंड्स आप लोगों का आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। सुनहरा रेशा से क्या अभिप्राय है, जल्दी बताओ, सुनहरे रेशे से क्या अभिप्राय है आप लोगों का? होम डिस्ट्रिक्ट सारण में हुआ है, मैं आपके बारे में बच्चों से बताती हूँ सर। चलिए, हसरत जहां जी ने बताया है कि सारण जिला उनको मिला है, हसरत जहान जी, हसरत जहान, ठीक है, वो सारण जिला मिला है। कॉन्ग्रेचुलेशन एंड होम जिला मिला है, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, होम जिला, होम डिस्ट्रिक्ट मिलने का मजा कुछ और ही है, बढ़िया है, ठीक है। चलिए, तो आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स आप लोगों का यहाँ पर में हो जाएगा जूट। जूट को ही आप लोग पटसन भी बोलते हो। देखो एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट वाली बात है, ठीक है, पटसन की, कि पटसन जो है इसको सुनहरा रेशा बोलते हैं, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, आप देख सकते हो एनसीईआरटी का स्क्रीनशॉट है यहाँ पर में। गोल्डन फाइबर इसको बोला जाता है। इसको उगने के लिए कौन सी वाली मिट्टी चाहिए होती है, आप लोग आंसर करोगे। कौन सी मिट्टी चाहिए होती है इसको? जलोढ़ मृदा चाहिए होती है, मतलब जो सबसे अच्छी उपजाऊ मिट्टी है, बहुत नखरेज के, ठीक है, सबसे ज्यादा चाहिए इसको। बहुत ज्यादा उच्च तापमान, हाई टेम्परेचर चाहिए इसको, भारी वर्षा चाहिए इसको, ठीक है, आर्द्रता भी ज्यादा चाहिए इसको, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में उगता है, भारत बांग्लादेश के अंदर में सबसे ज्यादा उगाया जाता है। लो, ऐसा ही एक बताओ कि इसका भाई कौन है जो इसको भी, उसको भी ये सारी चीजें चाहिए होती है। पटसन का भाई कौन है बताओ जल्दी जल्दी से, ठीक है, पटसन का भाई कौन है, पटसन का, ठीक है, पटसन का। तो राइस है, चावल, चावल भी आप लोगों को पता है ना, इतने ही नखरे उसके चावल के भी, बहुत ज़्यादा तापमान चाहिए, बहुत ज़्यादा बारिश चाहिए, बहुत ज़्यादा आर्द्रता चाहिए, ठीक है, और जलोढ़ मिट्टी चाहिए। तो चावल जो है आप लोगों का वही, बिल्कुल यहाँ पर मैं चावल का भाई है, किसने लिखा था यहाँ पर मैं चावल का, राइस का भाई है, चावल का भाई है। ये बच्चे बढ़िया है, मतलब आप लोग सीख रहे हो, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड। देखिए ये क्वेश्चन आपको करवाया था, एसएससी के अंदर में आया हुआ क्वेश्चन था ये आपका, ठीक है। नेक्स्ट, जनसंख्या में परिवर्तन के तीन मुख्य कारण, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है। जनसंख्या में परिवर्तन के तीन मुख्य कारण कौन कौन से हैं? चौदह सौ बयालीस लोग यहाँ पर में जुड़ चुके हैं। जल्दी जल्दी से फ्रेंड्स सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहेंगे। जिन लोगों ने teaching pariksha चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे ताकि आप लोगों को आगे में भी ऐसे ही वीडियोस मिलते रहे। इस क्लास की जो पीडीएफ है आप लोगों को वो एप्लीकेशन के अंदर में मिल जाएंगी। कोई भी आप teaching pariksha के किसी भी कोर्स में चले जाइए, आप लोग वहाँ पर में आप लोगों को मिल जाएगा ये, ठीक है। राइस जनसंख्या में तो परिवर्तन के तीन मुख्य कारण कौन से हैं? जन्म, मृत्यु, प्रवास, जन्म, मृत्यु, विवाह, ती, जन्म, मृत्यु और जीवन प्रत्याशा, या एक से अधिक या ऊपर में से कोई नहीं। एज पर एनसीईआरटी मैं आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स, जन्म, ठीक है, या मृत्यु, बहुत सारे लोगों का जन्म हो गया कोविड के समय में, बताना मत किसी को, बस कितने लोगों को पता है ये बात? बात जा तो नहीं रही है ना बाकी के लोगों को, तो मम्मी पापा सुन रहे, पता चले कि बेटा तुम्हारा भी तो सेकंड वाला आपको भी, तो जन्म की वजह से होता है। कई सारे लोग मर भी गए, उससे भी होता है कि दुखद मृत्यु हो गई, भूकंप आ गया, आपात, अकाल आ गया, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। या कई सारे लोग प्रवास कर चले गए, गांव का गांव जो है सारे के सारे पुरुष जो है कमाने चले जाते हैं शहर में, सिर्फ स्त्रियां बच जाती है, तो उससे भी जनसंख्या में परिवर्तन आता है आप लोगों का, है ना। तो ये याद रखना है आप लोग, ठीक है। कौन था ये, मेरा हुआ था बेबी, ये ऐसे पब्लिकली नहीं बताना होता है कि कोविड में मेरा बेबी, ठीक है। मतलब यार कमाल, मतलब पब्लिकली बता रहे हो सर मेरा हुआ था कोविड में। जन्म, मृत्यु और प्रवास जो है फ्रेंड्स ये आप लोगों के क्या है, ठीक है, परिवर्तन के मुख्य कारण है, जनसंख्या में परिवर्तन के मुख्य कारण है आप लोगों को, तो इसको याद रखना है आप लोगों ने, इंपॉर्टेंट है, exam के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मैं आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, birth rate, death rate, immigration, emigration, या जो प्रवास है इधर उधर जाना, उससे भी परिवर्तन होता है। मानव गतिविधियों के कारण पर्यावरण में प्रतिकूल परिवर्तन क्या कहलाता है? अगर मान लो कि अनफेवरेबल अल्टरेशन हो गया, किसकी वजह से? आप लोगों ने भसड़ मचाई, आप इंसान हो, मतलब मैं भी हूँ, हम लोगों ने मिलकर भसड़ मचा दी, क्या होगा? परिस्थिति अशांति कहते हैं इसको, तबाही कहते हैं, परिस्थिति की शरण कहते हैं, ecological disturbance, catastrophe, ecological degradation. देखो तबाही तो नेचर की वजह से आती है, तबाही मचा दी भाई ना, तो तबाही तो नेचर की वजह से हो गई। बाकी बताइए आप लोग।
बहुत बढ़िया। देखिए आप लोगों के जो है फ्रेंड्स आंसर आने स्टार्ट हो गए। मैं आप लोगों को बता दूं कि जो पोल्यूशन है इंसानों के द्वारा किया जाता है यहाँ पर में जो भी सारी की सारी चीज़ें आप लोगों की, ठीक है, मानव गतिविधियों के कारण प्राकृतिक जो परिवर्तन होते हैं आप लोगों के, ठीक है, प्रदूषक का प्रवेश होता है जैसे भूमि, जल, वायु या पर्यावरण के अंदर में जो भी आप लोग परिवर्तन कर रहे हो यहाँ पर में, ठीक है, इसको यहाँ पर इसको इस तरीके से बोला जा सकता है। तो इसमें इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के अंदर में आपका आंसर क्या होगा? Ecological disturbance, catastrophe, ecological degradation, ठीक है, परिस्थिति की शरण, ठीक है। तो आप लोगों ने क्या किया है, डिस्टर्बेंस कर दिया, डिस्टर्बेंस क्रिएट कर दिया इकोलॉजी के अंदर में। तो आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, परिस्थितिकी की डिस्टर्बेंस, क्योंकि डिस्टर्बेंस क्रिएट किया है by whom, by human being, okay. तो ह्यूमन बींग्स जो है उन्होंने क्या किया है, इसको डिस्टर्बेंस क्रिएट कर दिया है। ये परिस्थिति ऐसी थी, परिस्थिति की तंत्र, उसमें डिस्टर्बेंस क्रिएट कर दिया आप लोगों ने, जो उसका नॉर्मल स्वभाव था उसमें चेंज ला दिया आपने। वर्ल्ड, ठीक है, वाइल्ड लाइफ फंड, ठीक है, आप लोग बताइए वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड का जो है वो चिन्ह क्या है? ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है और बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बताइए जल्दी से, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड का लोगो क्या है? World wild life fund W W F या world wild life fund for nature भी इसको कहा जाता है। और इसके बारे में तो आप लोगों को पता होना ही चाहिए, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर में, इसकी स्थापना कब हुई थी, ठीक है, सारी की सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। इन्वायरमेंटल को कंजर्व करने के लिए, पर्यावरण को बचाने के लिए ये संस्था आप लोगों की काम करती है, ओके। देखिए वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, ठीक है, world wild life fund for nature भी बोला जाता है इसको, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ। इसका जो है आ, इसका इसका वो क्या है आप लोगों का, ठीक है, क्या बोला है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड का एनिमल सिंबल क्या है? Red panda, giant panda, tiger. Red panda नहीं, क्या है यहाँ पर मैं आप लोगों का जायंट पांडा, विशालकाय पांडा, ठीक है, giant panda. Red panda red colour का होता है। देखिए यहाँ पर मैं जायंट पांडा, जो बड़ा सा पांडा है ना, वो इसका सिंबल है, ये याद रखेंगे आप सभी लोग, जायंट पांडा, ठीक है, पांडा है एक तरीके से आप ये याद रख सकते हो, लेकिन अगर रेड और विशालकाय बोला जाए तो जायंट पांडा, लाल कलर का पांडा नहीं है, टाइगर तो है ही नहीं, ठीक है, ये आप लोग देख सकते हो रेड पांडा है आप लोगों का, जायंट पांडा इसका सिंबल है। 1961 में इसकी स्थापना हुई थी। इसको जो है world wild life fund for nature के नाम से भी जाना जाता है। 1961 में स्थापना हुई थी ग्लैंड नाम के शहर में, स्विट्जरलैंड के। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। द लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट यही निकालती है, द लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट। एक काम करो, सभी लोग बच्चे लिखेंगे द लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट कौन निकालता है, the living planet report W W F निकालती है। सभी लोग लिखो, ये क्वेश्चन आएगा एग्जाम के अंदर में, द लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट कौन निकालता है, जल्दी से, द लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट. और 1846 लाइक्स आप लोगों ने कर दिए फ्रेंड्स, और यही चीज मुझे आप लोगों की प्रेरित कर रही है एक घंटा होने के बाद में भी कि मैं कंटिन्यूअसली आप लोगों के लिए लेक्चर लेता रहूं, ठीक है, बिल्कुल एकदम गले से नहीं, एकदम जो है चेस्ट से, छीने से आवाज आप लोगों के लिए आए यहाँ पर मैं, एकदम एफर्ट्स के साथ में। तो हर एक बच्चा जो है अपना अपना यहाँ पर कंट्रीब्यूशन करता रहेगा। द लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट कौन निकालता है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ निकालता है। लिख दो यहाँ पर मैं लिख दो, जायंट पांडा उसका 1961 में इसकी स्थापना हुई थी स्विट्जरलैंड के अंदर में, ग्लैंड में इसका है आप लोगों का, ठीक है। टीचर डे पर मैंने आपका स्केच बनाया था याद, जी जी बिल्कुल।
Artist, thank you very much, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। ओजोन छिद्र अधिक स्पष्ट कहाँ पर में है? ठीक है, भूमध्य रेखा पर, कर्क रेखा पर, मकर रेखा पर। देखिए ozone holes are more pronounce, सबसे ज्यादा ओजोन जो होल है वो आपको कहाँ पर में देखने के लिए मिलेगा। ओजोन होल का मतलब क्या होता है? ये ओजोन की जो परत है ना हमारे आसपास में, हमारे वातावरण के अंदर में, स्ट्रेटोस्फीयर में, जब वो पतली हो जाती है उसको ओजोन होल कहा जाता है। ऐसा कभी नहीं होगा कि ओजोन में पूरा का पूरा छेद हो गया, ओजोन की लेयर पतली हो गई, ओजोन होल उसको बोलते हैं। ना तो ये इक्वेटर पर है, ना तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ना ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। ये आप लोगों को मिलेगा फ्रेंड्स अंटार्कटिका के पास में, साउथ पोल के पास में, ठीक है, साउथ पोल, साउथ पोल पर सबसे ज्यादा है, मोर कंसंट्रेशन सबसे ज्यादा अधिक स्पष्ट है आपका साउथ पोल पर। तो आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर, ठीक है, ई हो जाएगा, none of the above. Ozone hole आप लोगों का सबसे ज्यादा सदर्न हेमिस्फीयर में साउथ पोल पर देखने के लिए मिलता है, अंटार्कटिका में। कितने लोगों को पता था ये ओजोन होल? ओजोन होल जो है वो सबसे ज्यादा आपको अंटार्कटिका के अंदर में, यहाँ पर भी नीचे में अंटार्कटिका में देखने के लिए मिलेगा आपको, अंटार्कटिका के ऊपर में, ठीक है, अंटार्कटिका के अंदर में। ई इज द आंसर. अच्छा, ओजोन की जो परत है ना फ्रेंड्स, उसको नापने का यूनिट, ओजोन की मोटाई, ओजोन मोटाई इसमें मापी जाती है, ओजोन की मोटाई मापी जाती है आप लोगों की डॉब्सन यूनिट में। डॉब्सन यूनिट सभी लोग लिखेंगे, डॉब्सन यूनिट, हर कोई बच्चा लिखेगा। ओजोन की मोटाई किसमें मापी जाती है? डॉब्सन यूनिट में। एक एक बच्चे से चाहिए मुझे यहाँ पर मैं आंसर। डॉब्सन यूनिट लिखो, ओजोन डॉब्सन यूनिट। ये क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स यूपी टेट के अंदर में भी आ चुका है और अनगिनत एग्जाम के अंदर में पूछा जा चुका है आप लोगों का, Dobson unit, Dobson unit, Dobson unit, ठीक है। तो डॉब्सन यूनिट के अंदर में नापा जाता है आप लोगों का। ओजोन की परत कहाँ पाई जाती है? स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती है, स्ट्रेटोस्फीयर में, ठीक है, समताप मंडल के अंदर में। आप लोगों से एक क्वेश्चन और पूछ सकते हैं, ठीक है। चलो इस क्वेश्चन का आंसर जिसने कर डाला उसकी लाइफ झिंगा लाला। विश्व ओजोन संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ठीक है। वर्ल्ड ओजोन डे भी आप लोग बोलते हो, ओजोन की परत को बचाने के लिए 16 सितंबर को मनाया जाता है, 16 सितंबर, सिक्सटीन सितंबर, ठीक है। कहाँ लिख दूं मैं, ठीक है, world ozone day, world ozone day, ozone की परत को बचाने के लिए सिक्सटीन सितंबर, याद रखेंगे आप लोग, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर कोई लिख देगा। यहाँ पर मैं वर्ल्ड ओजोन डे जो है 16 सितंबर को मनाया जाता है, इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है, कभी भी पूछा जा सकता है आप लोगों से। कांटेदार जंगल कहाँ नहीं पाए जाते? कर्नाटक में, आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में। और ये क्वेश्चन बहुत सारे बच्चों ने मुझसे पूछा, सर ये कैसे है, ये क्वेश्चन क्यों, क्यों इसका आंसर सी है? मैं बताता हूँ आप लोग, कांटेदार जंगल नहीं पाए जाते। आप लोग देखोगे फ्रेंड्स यहाँ पर मैं एनसीईआरटी के अंदर में आप लोगों का जो है ना एक मैप दिया हुआ है आप लोगों को, कांटेदार जंगल कहाँ कहाँ पर में पाए जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं आप लोग देखिए, यहाँ पर मैं राजस्थान का जो इलाका है, जो रेगिस्तानी इलाका आप लोगों का राजस्थान में, और ये गुजरात और हरियाणा पंजाब का जो इलाका है वहाँ पर में, और यहाँ पर मैं आप देखिए मध्य प्रदेश के अंदर में, ठीक है, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, ठीक है, तेलंगाना, यहाँ पर में। तमिलनाडु में नहीं पाए जाते कांटेदार जो है पेड़, मैप में आप सिंपली देख सकते हो, तमिलनाडु में नहीं पाए नहीं पाए जाते तो नहीं पाए जाते, जबरदस्ती आप लोगों की जबरदस्ती उगाए वहां पर में हम लोग। अरे भाई वहां नहीं है उस तरीके का क्लाइमेट कि कांटेदार, वहां पर में बहुत ज्यादा वर्षा होती है, ठीक है। जिस इलाके में वर्षा का अभाव होता है उस इलाके के अंदर में कांटेदार झाड़ियां उगती है। और कहाँ कहाँ पर में जो है अलग अलग फिजियोलॉजिकल फैक्टर के कारण, ठीक है, आप लोगों की वर्षा कम होती है, वो दिया गया आप लोगों को, खत्म हो गई बात। यहाँ यहाँ नहीं होती तो वहां वहां पर में आप लोगों का जो कांटेदार झाड़ियां पाई जाती है, ये आप देख सकते हो कांटेदार झाड़ियां इन इलाकों में पाई जाती है, तमिलनाडु के अंदर में नहीं मिलेंगी ऑप्शंस के अनुसार, ठीक है। चलो मैं ऑप्शंस फिर से दिखा देता हूँ। कर्नाटक में मिलती है, आंध्र प्रदेश में भी मिलती है, आप खुद देख लो, तो कर लो बात। देखिए अरे भाई बड़ा हो जा, देखो कर्नाटक में मिल रही है, आंध्र प्रदेश में भी मिल रही है कांटेदार झाड़ियाँ, महाराष्ट्र में और मध्य प्रदेश में भी मिलती है आप लोगों को, राजस्थान, गुजरात और पंजाब, हरियाणा में भी मिलती है कांटेदार झाड़ियाँ। हो गया खत्म बात, ठीक है। नाउ इस राज्य में सबसे अधिक लेटराइट मिट्टी है, लेटराइट मिट्टी, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए आप लोग यहाँ पर मैं, सबसे पहली बात तो आप लोग ये बताइए लेटराइट मिट्टी क्या होती है। ठीक है फ्रेंड्स, लेटराइट मिट्टी जो है ना आप लोगों की आ, थो, थोड़ी सी जो है आप लोगों को लोह लौह ऑक्साइड उसके अंदर में आयरन ऑक्साइड होता है, तो आप लोगों को लाल कलर की ज्यादा जो है थोड़ी सी दिखाई देती है आप लोगों को लेटराइट मृदा, ठीक है। लाल रंग की या लाल लालायन होती है, लाल कलर की दिखाई देती है आप लोगों की, ठीक है। चाय कहवा ये सब उगाने के लिए जो है बहुत ज्यादा मिट्टी है, उसके अंदर में एसिड बहुत होता है, ठीक है। मैं आपको बता दूं ये मिट्टी जो है ना लेटराइट मिट्टी एसिडिक होती है, एसिडिक अम्लीय होती है, अम्लीय, अम्लीय अम्लीय होती है ये मिट्टी आप लोगों की, लाल कलर की होती है लेटराइट मिट्टी, रेड कलर की होती है। ईंटें वगैरह बनाने में भी इसका काम आता है बहुत ज़्यादा। और मैं आपको बता दूं चाय टी के लिए और कहवा करके एक होता है आप लोगों का जम्मू कश्मीर वगैरह के अंदर में आते हैं कहवा, ठीक है, उसके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है ये आप लोगों की। ये लेटराइट मिट्टी आप लोगों को सबसे ज़्यादा कहाँ मिलेगी ये बताना था, इस राज्य में सबसे अधिक लेटराइट मिट्टी मिलती है। चलिए तो देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं आप लोगों को यहाँ मैप दिखाऊँ एक मिट्टी का, तो यहाँ आप लोग इसको देखिए, फिर ऑप्शन का आंसर कीजिए। यहाँ पर मैं एलुवियल सॉइल जो है ये यहाँ पर में जो मैदानी इलाका है आप लोगों का, वहाँ पर मैं आप लोगों को मिलेंगी, ठीक है। एलुवियल सॉइल जलोढ़ मिट्टी आप लोगों को ये ऊपर वाला जो क्षेत्र है आप लोगों का वहाँ पर भी मिलेंगी। उसके बाद में आप लोग देखिए यहाँ पर मैं ब्लैक सॉइल आप लोगों को यहाँ पर में मिलेंगी आप लोगों को, ब्लैक सॉइल काली मिट्टी आपकी, ठीक है, काली मिट्टी जिसको रेगुर मिट्टी भी बोला जाता है। रेड सॉइल है आप लोगों की, एक लेटराइट सॉइल भी होती है आप लोगों की, रेड कलर की ये भी दिखती है, लेकिन इसका नाम है लेटराइट सॉइल आप लोगों का, लेटराइट सॉइल। तो लेटराइट सॉइल आप लोग देखेंगे ये इस इलाके के अंदर में, ये आप देख रहे हो यहाँ पर में लेटराइट सॉइल है, यहाँ पर में है, ठीक है। मेघालय पूरा का पूरा लेटराइट सॉइल से भरा हुआ है, ठीक है। और क्या ऑप्शन के अंदर में आप लोगों को दिया हुआ है यहाँ पर में ये, ठीक है, मेघालय यहाँ पर में जी बिल्कुल दिया गया है मेघालय, तो हो गया खत्म, पूरा का पूरा मेघालय जो है आप लोगों का लेटराइट सॉइल से आप देख रहे हो यहाँ पर में।
ये देखिए आप लोग, लेट्रॉइट सॉइल से भरा हुआ है मेघालय, पूरा का पूरा मेघालय लेट्रॉइट सॉइल है। तो इस तरीके से जो है फ्रेंड्स इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के अंदर में आप लोगों का जो आंसर है वो हो जाएगा मेघालय, ठीक है, Meghalaya is the answer. Iron oxide की मात्रा ज्यादा होती है इसके अंदर में, जिसी, जिसके वजह से ये जो मिट्टी है आप लोगों की, ठीक है, ये जो मिट्टी है आप लोगों की, वहां पर में आप लोगों को, अ, जो है लाल रंग का दिखाई देता है, ये एसिडिक होती है आयरन ऑक्साइड के कारण। हवा में नमी मापने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग किया जा सकता है? हवा में मिट्टी, मिट्टी को मापने के लिए। आंसर करेंगे सभी लोग जल्दी जल्दी से। क्या बात है फ्रेंड, बहुत बढ़िया तरीके से आप लोग बहुत ही सिंपल बढ़िया, देखो इन ऑप्शंस के अनुसार जो है मेघालय आंसर तो मैंने आपको दिखाया ना मैप के अंदर में पूरा का पूरा जो है, ठीक है, मैप के अंदर में। और ऐसे ही आप लोगों को सारे के सारे जब भी इस तरीके के क्वेश्चंस दिए जाएंगे आपको पूरा का पूरा बेहतर तरीके से क्वेश्चंस और एक्स्ट्रा एक्सप्लेनेशन के साथ में आपको पढ़ाया जाएगा। बताओ जल्दी से, हवा में नमी को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? आपने देखो आप लोगों को नमी नमी सी लगती है आप लोगों को, अ, हवा के अंदर में, अ, नमी की मात्रा मापने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं? हाइग्रोमीटर का पता नहीं आप लोगों ने नाम सुना है कि नहीं सुना है। आप लोग हाइग्रोमीटर बोलते हैं उसको, हाइड्रो नहीं है, हाइग्रोमीटर बोला जाता है, हाइग्रोमीटर, ठीक है। तो हाइग्रोमीटर एक मॉइस्चर कंटेंट को मापता है कि कितना मॉइस्चर है हवा में, नमी, थोड़ा सा आपने ओस वगैरह देखी होगी, हवा में नमी है आप लोगों की, तो हाइग्रोमीटर जो है वो ह्यूमिडिटी को मापता है, एयर के अंदर में कितने वेपर्स प्रेजेंट है आप लोगों के, ठीक है, ये याद रखना है आप सब, इंपॉर्टेंट है, ओके। हाइग्रोमीटर और हाइड्रोमीटर ये दोनों अलग अलग चीजें आप लोगों की। जो हाइड्रोमीटर होता है आप लोगों का फ्रेंड्स, ठीक है, हाई, हाइग्रोमीटर जो होता है आप लोगों का, अ, जो है आप लोगों का मापता है फ्रेंड्स ह्यूमिडिटी को, और हाइड्रोमीटर जो होता है आप लोगों का वो मापता है आप लोगों की स्पेसिफिक जो ग्रेविटी है लिक्विड की, उसको मापता है आप लोगों की स्पेसिफिक ग्रेविटी, अ, या डेंसिटी जिसको आप लोग बोलते हो ना, वो मापता है हाइड्रोमीटर। तो उसके अंदर में किसी भी फ्लूइड के अंदर में, अ, कितनी ग्रेविटी है लिक्विड के अंदर में, अ, कितनी डेंसिटी है वो मापता है, ठीक है। आप लोग यहाँ पर मैं देख सकते हो पूरा का पूरा आप लोगों को दिया गया है, ओके। तो हाइड्रोमीटर जो है वो डेंसिटी मापने के काम आता है आप लोगों का लिक्विड की, और हाइग्रोमीटर जो है वो ह्यूमैनिटी, ह्यूमिडिटी को, आर्द्रता को या नमी को मापने के काम आता है। जल्दी से देख लो आप लोग। और ये पूरा का पूरा आप लोगों को teaching pariksha का जो एप्लीकेशन है ना फ्रेंड्स, उस पर भी मिलेगा आप लोगों को teaching pariksha के एप्लीकेशन के ऊपर में, ताकि आप लोगों की प्रैक्टिस हो सके। और एक चीज आपको बता दूं, अब एक नया एक्सपेरिमेंट जो एक नई चीज आप लोगों के लिए कर रहे हैं, सबसे इंपॉर्टेंट वाली चीज, मैंने आपसे कहा था कि जितने भी आपको टेबल दिए जाएंगे वहां पर में, उसके नीचे में, ठीक है, ये पीडीएफ के नीचे में उनके ऊपर में आधारित आप लोगों को इस पर टेस्ट भी मिलेंगे। जैसे कि हो सकता है आप लोगों का एमीटर, ठीक है, आ, इसका इस्तेमाल क्यों किया जाता है वो क्वेश्चन आपको मिलेगा वहां पर में। हो सकता है आप लोगों को जो है यहाँ पर मैं हाइड्रोमीटर जो मैंने बोला है आप लोगों को, ठीक है, वो क्वेश्चन आपको मिल जाए। ये मुझे लगता है फ्रेंड्स ये गेम चेंजिंग हो सकता है मेरे बच्चों के लिए। कितने लोगों को लगता है यहाँ पर मैं एक बार बता देंगे कि ये किया जाए, और मैं आज इसी लेक्चर से इसको स्टार्ट करना चाहता हूँ, ठीक है, बच्चों के लिए, इसी बच्चे से, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा युवा वलित पर्वत नहीं है? युवा वलित पर्वत नहीं है आप लोगों का, ये बताएंगे आप सभी लोग। अरावली, एंडीज, एपलेशियन, निम्न उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। जल्दी जल्दी बताइए, युवा वलित पर्वत कौन सा वाला नहीं है?
निम्नलिखित में से कौन सा युवा वलित पर्वत नहीं है? ठीक है, अरावली, एंडीज, एप्लेशियन। तो अरावली जो है फ्रेंड्स आप लोगों का ये ओल्ड फोल्ड माउंटेन है आप लोगों का, ठीक है। एप्लेशियन भी जो है आप लोगों का वेरी ओल्ड फोल्ड माउंटेन है आप लोगों का, ठीक है। यंग फोल्ड माउंटेन नहीं है बोल रहा है आप लोगों का। तो भाई ये जब दो ओल्ड हो चुके हैं तो उपर्युक्त में से एक से अधिक आंसर हो गया ना आप लोगों का, ठीक है। आपको बता दूं कि यंग फोल्ड माउंटेन में आता है आप लोगों का हिमालय, एंडीज, ये सब आप लोगों के क्या है, यंग फोल्ड माउंटेन के एग्जाम्पल है। वही अगर मैं बात करूं आप लोगों के पुराने वलित पर्वत के अंदर में, तो यूराल पर्वत आपका, अरावली भारत में, एप्लेशियन, ये पुराने वलित पर्वत है आप लोगों के, पुराने वाले old fold mountain. Fold mountain कैसे बनते पता है आपको? हमारी जो पृथ्वी है ना वो एक तरीके से बता दूं आपको, ठीक है, इस तरीके से आपकी जो है टेक्टोनिक प्लेट से बनी हुई है। देख रहे हो आप लोग, एक प्लेट, दो, तीसरी, चौथी, पांचवी, ऐसे प्लेट्स, ये प्लेट्स एक दूसरे के ऊपर में चढ़ती है। अगर एक प्लेट दूसरी प्लेट के ऊपर में चढ़ रही है टेक्टोनिक एक्टिविटीज़ के कारण, ठीक है, तो उसको कहा जाता है आप लोगों का, ठीक है, जो अपलिफ्टमेंट होता है, थोड़ा सा ज़मीन ऊपर उठ जाती है, उसको बोलते हैं पहाड़, ठीक है। और जो पहाड़ ये बनते हैं उनको बोला जाता है फोल्ड माउंटेन, वलित पर्वत आप लोगों का, ठीक है, वलित पर्वत। नेक्स्ट आपको बताना है पेनिन्स यूरोप के अंदर में, एप्लेशियन अमेरिका में, अरावली इंडिया में, ये किसके एग्जाम्पल है? BPSC 2015 के अंदर में क्वेश्चन आया हुआ। आप लोगों को दो तो अभी बताया मैंने, एप्लेशियन और अरावली किसके एग्जाम्पल है? एप्लेशियन और अरावली, एप्लेशियन और अरावली आप लोगों का, जी हाँ बिल्कुल ज्वाइंट जो है आप कॉम्बो भी ले सकते हो, वो कॉल कर लोगे या मैसेज कर दोगे ना, वो आपको बता देंगे यहाँ पर मैं। जी ज्योति सिंह जी वो भी होगा, वो एक्चुअली ये क्लास तीन दिन से जा रही थी, इस वजह से हमने यहाँ तो, तो इसको कहा जाता है आप लोगों का फ्रेंड्स एप्लेशियन और अरावली को आप लोग कहोगे, ठीक है, ओल्ड जो है आप लोगों के फोल्ड माउंटेन, ठीक है, फोल्ड माउंटेन है, और वो फोल्ड में भी क्या है, ओल्ड फोल्ड माउंटेन है आपके, ओल्ड ओल्ड फोल्ड माउंटेन। अब यहाँ पर मैं फोल्ड माउंटेन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो ओल्ड नहीं, पहले फोल्ड लगाएंगे, ओल्ड फोल्ड माउंटेन वलित पर्वत के एग्जाम्पल है, पुराने वलित पर्वत। तो आंसर क्या लगाओगे आप लोग यहाँ पर में, आप ओल्ड लगाओगे या फोल्ड लगाओगे? भाई फोल्ड इंपॉर्टेंट है, पहले फोल्ड इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, पीआरटी की भी अवेलेबल है शाहिद इकबाल जी, आपको जो नंबर चल रहा है ना उस पर आप कॉल या व्हाट्सएप कर दोगे तो टीम आपकी हेल्प कर देंगे, teaching pariksha एप्लीकेशन पर भी आप लोग देख, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर मैं फ्रेंड्स आप लोगों का।
जी, आगे बढ़ने से पहले जो है फ्रेंड्स मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं यहाँ पर कि अगर आप लोग teaching pariksha का एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हो, ठीक है, तो आप लोग रेफर कर सकते हो अपने दोस्तों को। मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूँगा कि काफ़ी सारे बच्चों ने क्या किया है, इसको, इस लिंक को, अपनी वाली लिंक को जितने भी टेलीग्राम ग्रुप है, जितने व्हाट्सएप ग्रुप है, सब जगह पे डाल दिया है। क्योंकि इसका फायदा क्या है आप लोग समझिए, जब आप अपने दोस्त को रेफर करते हो इसको, ठीक है, तो जितने भी वो कोर्स आपके को खरीदेगा लाइफ टाइम तक, जितने भी खरीदता रहेगा वो, ओके, उसका आप लोगों को जो है फ्रेंड्स बोनस आप लोगों के अकाउंट में मिलता रहेगा, आपको आपको मिलता रहेगा वो बोनस। जैसे कि यहाँ पर मैं देखिए, आप इस पर क्लिक करेंगे, रेफर योर फ्रेंड, इन्वाइट करना है आपने, ठीक है। देखिए कौन कौन से कोर्सेज पे आपको कितना कितना बोनस मिलेगा, आप यहाँ पर मैं पूरी की लिस्ट देख सकते हो। मान लो उसने पहले बी एस टेट खरीदा, फिर बाद में जो है उसने BPsc खरीदा, तो आपको दोनों पे बार मिलेगा, जितने बार वो खरीदेगा उतने बार आपको मिलता रहेगा। और आप क्या कर सकते हो, जैसे वो लिंक है इन्वाइट वाली लिंक, आप भेज दो। कई सारे बच्चे जिन्होंने टेलीग्राम ग्रुप्स में भेज दिया अलग अलग, अब जितने बच्चे डाउनलोड कर रहे हैं ना उसको उसको मिलते जा रहा है, उसके अमाउंट उसके वैलेट के अंदर में, जैसे आप रिवॉर्ड में देखोगे ना आप लोग, वहाँ पर में आपको मिल जाएगा रिवॉर्ड के अंदर में। देखिए यहाँ रिवॉर्ड है, उसमें आप क्लिक करोगे तो आपको उसके अंदर में जैसे आप जाते हो वहाँ पर में आपको दिख जाता है, यहाँ पर में जितना भी आप लोगों का बैलेंस है, जितना भी आपका है, और डायरेक्टली आप यूपीआई नंबर डाल के उसको अपने इंस्टेंटली एक सेकंड के अंदर में अपने अकाउंट के अंदर में ले सकते हो। इस तरीके से आप लोगों की ये पूरी की पूरी प्रोसीजर है, ठीक है। चलिए, तो आप उसमें आप जो है आपके अकाउंट से उसको डायरेक्टली निकाल सकते हो। बाकी जो है फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं, जिन बच, जो बच्चे यहाँ तक पहुंचे हैं, ठीक है, केवल उन बच्चों के लिए, बाकी लोगों के लिए जो है केवल जो है पचास प्रतिशत ऑफ रहेगा। लेकिन ये जो बच्चे यहाँ तक पहुंचे, इस लेक्चर तक पहुंचे हैं, अगर वो, ठीक है, कोई जो है कोड यूज़ करना चाहते हैं, ठीक है, आप लोग, तो अगर आप कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हो तो आप 55% का, ठीक है, 55% ऑफ का जो है आप क्या कर सकते हो, कूपन कोड यहाँ पर मैं कर सकते हो आप यहाँ। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स आपने क्या करना है, संस्करण संक्रांति 55, अभी संक्रांति आ रही है, मकर संक्रांति, तो मकर संक्रांति संक्रांति 55 आप यूज कर सकते हो। लेकिन ये उन्हीं बच्चों के लिए, आप लोगों के लिए जो बच्चे यहाँ पर मैं देखे हैं, बाकी बच्चे जो है वो संक्रांति का इस्तेमाल करके वो लोग 50% तक ही ले पाएंगे, ठीक है। लेकिन आप लोग जो यहाँ तक पहुंचा है उनके लिए एक्स्ट्रा डिस्काउंट है आपका। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि अगर आप चाहते हो कि आपके लिए ये जो है एक कोर्स आप लोगों का बन के रह जाए, ठीक है, आप लोग, तो आप क्या करोगे, जिस भी बच्चा ये कोड का इस्तेमाल कर रहा है उसको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स भी बहुत सारे मिलेंगे जो संक्रांति 55 का इस्तेमाल कर रहा है, क्योंकि आप स्पेशल हो आप लोगों के लिए। आप मान लीजिए आगे में जाकर teaching pariksha के साथ में कोई भी कोई भी और भी आप लोग चीज़ें यूज़ करते हो, कोई भी चीज़ आपको करनी है, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें आप लोगों को एक्स्ट्रा में ही मिलेंगी इस कोड के तहत, ओके। तो ये चीज़ आप लोग याद रखना है, संक्रांति 55 आप लोगों के। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स आप लोगों को बिहार की, bihar gk की, ठीक है, एक आप लोगों के लिए ठीक है, ई बुक जिसके अंदर में पूरा bihar gk आप लोगों को मिल रहा है। ये बुक आपको हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों में मिलेंगी आप लोगों को, प्लस बिहार के अलग अलग एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चंस, बिहार में, ठीक है, जितने भी अलग अलग एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चंस है, पीवाईक्यूज बिहार के, सिर्फ टीआरई के नहीं, सारे के सारे, वो सारे के सारे पीवाईक्यूज की ई बुक आप लोगों को ऐप के ऊपर में मिलेंगी इस कोड को इस्तेमाल करके परचेस करने पर, ठीक है। और स्पेशली उन लोगों के लिए भी जिन्होंने अब तक परचेस किया हुआ है, उन लोगों को भी इसमें इंक्लूड कर दिया गया है, ठीक है, उन लोगों को भी इंक्लूड कर दिया गया है इसके अंदर में। तो जो बच्चा यहाँ तक देखा हुआ है, जिस बच्चे ने पूरा को, और जिन बच्चे ने ऑलरेडी परचेस किया हुआ है उनको, केवल उन्हीं लोगों के लिए। नाउ फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शीत कटिबंध में आता है? एरिया लाइंग बिटवीन साढ़े छियासठ degree north latitude latitude and north pole, ठीक है। फ्रिजिड जोन किसको बोलते हो आप? शीत कटिबंध वाला इलाका। ये आपका इक्वेटर है, ये आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है, मकर रेखा। उसके बाद में अगर मैं बात करूँ आप लोगों से, ठीक है, यहाँ पर मैं आप लोगों को आता है आर्कटिक सर्कल, यहाँ आता है अंटार्कटिक सर्कल। तो साढ़े छियासठ डिग्री नॉर्थ से लेकर नब्बे डिग्री नॉर्थ तक का जो एरिया है इसको आप फ्रिजिड जोन बोलते हो। और वैसे ही साढ़े छियासठ डिग्री साउथ से लेकर नब्बे डिग्री साउथ वाला जो एरिया है आपका, इसको भी आप लोग क्या बोलते हो? फ्रिजिड जोन बोलते हो। तो साढ़े छियासठ डिग्री नॉर्थ से नॉर्थ पोल वाला बिल्कुल सही है, ये तो है ही। एरिया लाइंग बिटवीन साढ़े तेईस डिग्री एंड साढ़े छियासठ, साढ़े तेईस का तो कोई लेना देना ही नहीं है। Area lying between Antarctic circle, Antarctic circle मतलब होता है साढ़े छियासठ डिग्री साउथ, साढ़े छियासठ डिग्री साउथ और साउथ पोल, ये साढ़े छियासठ डिग्री साउथ है ना ये, और साउथ पोल, ठीक है, नाइन्टी डिग्री साउथ वाला, साउथ पोल वाला, तो ये भी, तो ए और सी सही है, तो आंसर उपरोक्त में से एक से अधिक हो जाएगा। कितने लोगों ने ये आंसर सही लगाया था ये बता दीजिए आप लोग, ठीक है। ऑल इंडिया किसान सभा, एहसान राजा बोल रहे, ऑल इंडिया किसान सभा 1936 में था, 1996 नहीं, एहसान राजा 1936 के अंदर में लखनऊ में हुआ था। कौन थे उसके पहले अध्यक्ष, जल्दी से बता दीजिए आप सभी लोग। जी हाँ, कोई भी कोर्स आप ले सकते हो इसके अंदर में, ठीक है। Teaching pariksha ऐप का डाउनलोड किया है। देखिए ज्योति सिंह जी, कोई भी आपको उसके अंदर में दिक्कत है कि कैसे यूज़ करना है, क्या करना है, तो आप क्या कर सकते हो, teaching pariksha का जो नंबर चल रहा है ना उस पर आप बिंदास कॉल या व्हाट्सएप कर दीजिए, टीम आपकी मदद करेंगी। कोई भी टेक्निकल हेल्प चाहिए, कोई भी इशू है, आप उसमें जी। पवन कुमार दास जी अभी जो है आपका स्टार्ट हुआ हुआ है, तो आपको लंबा समय मिल जाएगा टी आर ई 3.0 को पढ़ने के लिए पूरा का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर मैं आप देखिए कि आ, क्लास सिक्स की ज्योग्राफी की जो बिहार बोर्ड की है उसमें सेकंड नंबर का चैप्टर है। देखिए यहाँ पर मैं साढ़े छियासठ डिग्री से नॉर्थ, साढ़े छियासठ डिग्री से साउथ। इसके अलावा आपको बता दूं bihar stet की जितनी भी बुक्स है वो भी आप लोगों को कोर्स में मिल। किसके नेतृत्व में संथाल विद्रोह 1855 1856 में हुआ था? राजकुमार शुक्ला कहाँ से आ गए, जन्म भी नहीं हुआ था इनका, ठीक है।
Okay, S N Sinha, Sahajanand Saraswati. पता है यहाँ पर किसके नेतृत्व के अंदर में यहाँ पर आपका जो है संथाल विद्रोह हुआ था? संथाल रिबेलियन जो है आपका डलहौजी के समय में हुआ था फ्रेंड्स, राजमहल हिल्स में। राजमहल हिल्स मतलब कहाँ पर में? ये झारखंड का जो इलाका है ना इधर में, राजमहल हिल्स है वहां पर में। उसको लीड किया था Sindhu Sidhu Manjhi. Very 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 important point, very important point, ठीक है। सिद्धू, कान्हू, चांद, भैरव, ये सब जो है आप लोगों के लीडर थे। सबसे इंपॉर्टेंट लीडर था सिद्धू मांझी, सिद्धू मांझी। सभी लोग लिखिए, संथाल विद्रोह जो है आप लोगों का, संथाल विद्रोह जो है आपका, गायत्री कुमारी आप भी कॉल कर सकते हो, ठीक है, आपकी मदद कर देंगे। ओके जी, तो देखिए अगर हम लोग बात करेंगे फ्रेंड्स कि संथाल रिबेलियन, संथाल जो रिबेलियन था संथाल जनजाति के लोगों के द्वारा किया गया था। आप लोगों का जो सिंधु मांझी है उन्होंने इसका विद्रोह का जो है समर्थन नेतृत्व किया था। ये जो संथल जनजाति है झारखंड, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के इलाके के अंदर में आप लोगों की पाई जाती है, ठीक है। कहाँ कहाँ पर में पाई जाती है? झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा के इलाके के अंदर में। राजमहल हिल कहाँ पर में? झारखंड के अंदर में आप लोगों की। सिंधु मांझी, कान्हू मांझी, ये सब जो है आप लोगों के संथल रिबेलियन के नेता थे, इंपॉर्टेंट है। अगर मैं बात करूं आप लोगों से राजकुमार शुक्ला की, तो ये चंपारण आने के लिए इन्होंने नेतृत्व किया था। सत्येंद्र नाथ सिन्हा जो है आप लोगों के, ठीक है, सच्चिदानंद सिन्हा, तो सच्चिदानंद सिन्हा जो है आपके पता है फ्रेंड्स आपको कि संविधान सभा के पहले जो है आप लोगों के टेम्पररी अध्यक्ष थे। सहजानंद सरस्वती तो ऑल इंडिया, ठीक है, किसान सभा और बिहार प्रोविंशियल किसान सभा दोनों के अध्यक्ष थे। अच्छा चलो मेरे को एक बात बताओ, ऑल इंडिया किस बिहार प्रोविंशियल किसान सभा, बिहार प्रांतीय किसान सभा और ऑल इंडिया अखिल भारतीय किसान सभा कब कब हुई थी? पहली वाली बिहार प्रांतीय किसान सभा और अखिल भारतीय किसान सभा कब कब हुई थी? और आप लोग मेरे को ये भी बताओगे कि इनकी अध्यक्षता किसने की थी, बिहार प्रांतीय किसान सभा की और ऑल इंडिया किसान सभा की। देखते कितने लोग इसका आंसर कर सकते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स आप लोगों का यहाँ पर में? राजकुमार जो है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा यहाँ पर में उपर्युक्त में से एक से अधिक, उपर्युक्त में से कोई नहीं, तो उपर्युक्त में से कोई नहीं, नन ऑफ दी अबो इसका आंसर हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि जितने भी बच्चे सीटेट के लिए भी तैयारी कर रहे हैं तो पेडागॉजी वीक आप लोगों का चल रहा है, तो Hindi pedagogy positive negative words के जरिए हिंदी में कैसे पेपर आप लोगों को पूछा जाता है, तो वो सारी की सारी जो है आप लोगों की तैयारी सर करवा रहे हैं, ठीक है। आठ बजे, तो आज आठ बजे आप हिंदी पेडागॉजी की क्लास कर सकते हो। पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को कौन सी महत्वपूर्ण घटना घटी थी? उन्नीस सौ इकतीस में, पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को, ठीक है, पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को।
अंजलि चौबे आप कर ले रहा है यहाँ पर मैं कॉल एडजस्ट कर जल्दी से बताइए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आपका। देखिए अगर मैं बात करूं फ्रेंड्स आप लोगों का कि 5 मार्च 1931 को कौन सी महत्वपूर्ण घटना घटी थी, तो 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौता हुआ था। हुआ यूं था फ्रेंड्स कि गांधी जी ने 1930 में 1930 में गांधी जी ने आप लोगों का बनाया था, एक आंदोलन शुरू किया था जिसको आप लोग सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट कहते हो। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, सविनय अवज्ञा आंदोलन। ये जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था आप लोगों का, ठीक है, ये चलता रहा, जिसके कारण पहली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भी नहीं गए थे गांधी जी और कांग्रेस वाले लोग। दूसरी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस 1931 में हुई थी। इसके पहले गांधी जी और लॉर्ड इरविन, जो भारत के वायसराय थे ये उस समय में, के बीच में एक समझौता हुआ था गांधी जी और लॉर्ड इरविन के बीच में तो इकतीस में ये घटना घटी थी। गांधी जी और लॉर्ड इरविन के बीच में जो समझौता हुआ था उसके, उसको लेकर, ठीक है, एक कांग्रेस का अधिवेशन बुलाया गया था जो जिसने गांधी इरविन समझौते को जो है वो किया था आपका, ठीक है, गांधी इरविन समझौते को जो है गांधी इरविन समझौते को लेकर जो कांग्रेस का सेशन बुलाया गया था वो किसका था, गांधी इरविन, ठीक है, जो समझौता हुआ था आपका 5 मार्च 1931 को, उसको लेकर इंडियन नेशनल कांग्रेस का एक सेशन बुलाया गया था। ये सेशन बुलाया गया था कराची में, कराची। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? ये क्वेश्चन जो है डी ट्रिपल एस बी का जो टीजीटी हुआ था फीमेल शिफ्ट का, उसके अंदर में आया था। तो अध्यक्षता किसने की थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, सरदार वल्लभ भाई पटेल। ये आप लोगों का आंसर हो जाएगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो जो है आंसर होगा आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल। इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, एग्जाम में पूछते। कहाँ हुआ था? 1931 का सेशन कराची में हुआ था। किसने अध्यक्षता की थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने की थी। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछते हैं, ठीक है, ओके, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हम लोगों के। आपको बताना है कि 6 अप्रैल 1930 को चंपारण में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? आपको पता है फ्रेंड्स कि नमक सत्याग्रह जो है वो गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, सविनय अवज्ञा आंदोलन के पहले गांधी जी ने जो है, ठीक है, नमक सत्याग्रह चलाया था। नमक सत्याग्रह, तो नमक सत्याग्रह जो है उसका नेतृत्व बिहार के अंदर में किसने किया था 6 अप्रैल को? विपिन बिहारी, विपिन बिहारी वर्मा, वर्मा, लक्ष्मी नारायण झा, रामलाल प्रसाद। बताइए 6 अप्रैल 1930 को चंपारण में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? दक्षिण भारत के अंदर में अगर मैं बात करूं आप लोगों से, ठीक है, तो वो नेतृत्व जो है फ्रेंड दक्षिण भारत के अंदर में सी राजगोपालाचारी ने किया था, जो आपके एनसीईआरटी के अंदर में भी किया गया है, ठीक है।
बिल्कुल, तो यहाँ पर मैं आप लोगों से जो है फ्रेंड्स स्पेशली आप लोगों से पूछा गया है चंपारण के अंदर में, ठीक है, चंपारण के अंदर में। तो बिपिन बिहारी जो है आप लोगों के बिपिन बिहारी जो है इसका बेसिकली आंसर हो जाएगा आप लोगों का जो उन्होंने किया था। लेकिन अखिल भारतीय स्तर पे अगर आप लोगों से बोला जाए तो आपका आंसर होगा महात्मा गांधी, ठीक है। लेकिन चंपारण में किसने किया था, अगर ये क्वेश्चन आ जाए आप लोगों से तो चंपारण के अंदर में जो है ये याद रखना है आप लोगों ने फ्रेंड्स, बिपिन बिहारी ने किया था इसका नेतृत्व, बिपिन बिहारी ने, ठीक है, चंपारण के अंदर में। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स आप लोगों के। इसके अलावा जो है पूना समझौते पर हस्ताक्षर कब किए गए थे? पूना समझौता, पूना समझौते पर हस्ताक्षर कब किए गए थे? जी, चौबीस सितंबर 1932, छब्बीस सितंबर 1930। देखिए एक बहुत ही सिंपल सी बात है, पूना समझौता हुआ किसके किसके बीच में था, ये क्वेश्चन एक आप लोगों का बनता है। तो पूना समझौता हुआ था आपका महात्मा गांधी और डॉक्टर बी आर अंबेडकर के बीच में, ठीक है, महात्मा गांधी और डॉक्टर बी आर अंबेडकर के बीच में हुआ था। महात्मा गांधी जो है वो जिद पर बैठ गए थे कि भाई हरिजन लोगों को या जो दलित लोग हैं उन लोगों को अलग निर्वाचक मंडल या रिजर्वेशन नहीं मिलना चाहिए, हिंदुओं से अलग। हिंदू और दलित है, जो दलित हिंदू आते हैं वो एक ही रहने चाहिए, अलग अलग उनको धर्म नहीं मानना चाहिए। उसको लेकर गांधी जी जो है भूख हड़ताल पर बैठ गए थे पूना में, यरवड़ा जेल में, पुणे की यरवड़ा जेल में, यरवदा जेल में। तो फिर उन्होंने बोला मैं खाना पीना छोड़ दूंगा। महात्मा गांधी ने डॉक्टर बी आर अंबेडकर को लगा यार कि अगर इनको कुछ हो गया तो इनके अनुयायी हमेशा मेरे को कोसेंगे कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर की वजह से जो है महात्मा गांधी मर गए। तो फिर उन्होंने समझौता कर लिया, कुछ बात इन्होंने मान ली, कुछ बात इन्होंने मान ली, और फाइनली फ्रेंड चौबीस सितंबर 1932 को ये पुणे की यरवड़ा जेल में समझौता हुआ था, इसको आप लोग या पूना समझौते के नाम से जानते हो, ठीक है, पूना पैक्ट भी इसको कहा जाता है, पूना पैक्ट, ठीक है। तो 24 सितंबर 1932 को हुआ था, ये याद रखना है आप सब। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हम लोग आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार का नेतृत्व किसने किया था? डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया है, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार का नेतृत्व किसने किया था? डायरेक्ट क्वेश्चन है आप लोगों का। जगदीशपुर के एक ओल्ड जमींदार थे बाबू कुंवर सिंह, इन्होंने किया था। आप लोग देख सकते हो फ्रेंड, जगदीशपुर के कुंवर सिंह, अमर सिंह जो थे, स्पेशली कुंवर सिंह जो है उन्होंने इसका नेतृत्व किया था। कुंवर सिंह का जो विद्रोह था किसने दबाया था? विलियम टेलर ने। विलियम टेलर ने ये विद्रोह दबाया था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, इंपॉर्टेंट है, exam के अंदर में आप लोगों से पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर में आगे बढ़ते हैं। मशहूर नारा इंकलाब जिंदाबाद किसने दिया था? ठीक है, बताइए यहाँ पर मैं, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? बहुत ही एक फेमस क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये वाला आप लोगों का, इंकलाब जिंदाबाद वाला।
वैसे इस नारे को जो है फ्रेंड्स आप लोगों को मैं बता दूं कि हसरत मोहानी जो है, ठीक है, उन्होंने लिखा था 1921 के अंदर में, 1921 में। लेकिन इसको फेमस किसने किया, बाद में इसको फेमस किया फ्रेंड्स आपका भगत सिंह, ठीक है, जो है सुखदेव, राजगुरु, अशफाकुल्ला खान, राजेंद्र लाहिड़ी, इन लोगों ने जो है फ्रेंड्स इसको और ज़्यादा मशहूर किया। लेकिन इसको लिखा किसने था, ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया कि किसने दिया था ये नारा, तो हसरत मोहानी ने दिया था, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में पूछा जाता है, प्लीज़ इस पॉइंट को याद रखेंगे आप सभी लोग। हसरत मोहानी ने इसको लिखा था, इंकलाब जिंदाबाद का नारा, और इसको फेमस किया बाकी और जो दूसरे लोग थे उन लोगों ने, ठीक है। उत्तर प्रदेश के अंदर में इनका जन्म हुआ था, भारतीय स्वतंत्रता सेनानी थे ये, समाज सेवक थे, काफ़ी जगह के ऊपर में इन्होंने फ्रेंड्स है। इसके अलावा मैं आप लोगों को बता दूं कि हसरत मोहानी जो है वो श्री कृष्ण सिन्हा जो थे आपके, श्री कृष्ण सिंह, उनकी तारीफों में भी उन्होंने काफ़ी सारी लिखी है के बारे में भी, ठीक है। हसरत मोहानी मौलाना हसरत, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था, मौलाना हसरत मोहानी ने दिया था, ठीक है। इसके अलावा जो है फ्रेंड, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, सुभाष चंद्र बोस, करो या मरो का नारा महात्मा गांधी ने, सत्यमेव जयते पंडित मदन मोहन मालवीय ने यूज़ किया था बहुत ज़्यादा। वैसे ये दिया गया है आप लोगों का, ठीक है, सत्यमेव जयते, ठीक है, मुंडक उपनिषद में दिया गया है ये। सरफरोशी की तमन्ना, ठीक है, इसको फेमस किया रामप्रसाद बिस्मिल, जय हिंद का नारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। बाकी आगे जो है आप लोग यहाँ पर मैं देख सकते हैं। सुभाष चंद्र बोस ने किस स्थान से दिल्ली चलो का अपना प्रसिद्ध उद्घोष किया था? दिल्ली चलो, कलकत्ता, पटना, सिंगापुर। सुभाष चंद्र बोस ने किस स्थान से दिल्ली चलो का अपना प्रसिद्ध उद्घोष दिया था? जी, तो देखिए फ्रेंड्स, एक्चुअली बात यह है आप लोगों की कि सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर के अंदर में जो है आज़ाद हिंद सरकार बनाई थी अपनी। तो आज़ाद हिंद सरकार कहाँ पर में बनाई थी उन्होंने? सिंगापुर के अंदर में बनाई थी। उन्होंने 6 जुलाई 1943 को सुभाष चंद्र बोस ने, ठीक है, दिल्ली चलो का जो है वो नारा यहाँ पर में दिया था, ये याद रखना है आप लोगों ने, ओके। सिंगापुर के अंदर में, सिंगापुर के अंदर में इन्होंने जो है इंडियन नेशनल आर्मी है, बेसिकली इंडियन नेशनल आर्मी जो थी वो मोहन जो बोस थे उन्होंने इसकी स्थापना की थी, मोहन बोस ने, ठीक है, मोहन सिंह भी उनको कहा जाता है। और बाद में ये कमान इंडियन नेशनल आर्मी की सुभाष चंद्र बोस को सौंपी गई थी। तो आप लोगों के दो क्वेश्चन यहाँ पर में होते हैं। दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस ने दिया था, सिंगापुर में दिया था, और सिंगापुर के अंदर में ही जो है फ्रेंड्स आपकी सरकार बनी थी, भारतीय राष्ट्र, भारत जो इंडियन नेशनल आर्मी है उसकी सरकार बनी थी, प्रोविजनल गवर्नमेंट जिसको आप लोग बोलते हैं। ये देख सकते हो आप लोग यूजीसी नेट के अंदर में भी आ चुका है ये क्वेश्चन आप नेट के अंदर में कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था। दिल्ली चलो का नारा जो है फ्रेंड्स ये दिया गया है आप लोगों का, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस के द्वारा सिंगापुर के अंदर में। कब दिया गया ये क्वेश्चन आ जाए आप लोगों से तो 1943 के अंदर में दिया गया है। ओके, कितने लोग चाहते हैं कि इस तरह के और भी क्वेश्चंस मैं आप लोगों को करवाता रहूँ, ठीक है, और भी बहुत सारे क्वेश्चन जो है आप लोगों के करवा रहूँ, ऐसे बड़े बड़े क्वेश्चन जिसके अंदर में आपके सारे के सारे जो है क्लियर होते जाए, तो वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे आप लोग, ताकि मैं ऐसी एनर्जी के साथ में आप लोगों को सारे के सारे पॉइंट्स बता सकूँ। किस कांग्रेस सत्र में असहयोग आंदोलन का संकल्प लिया गया था? नागपुर, लखनऊ, सूरत में। असहयोग आंदोलन जो है आप लोगों का फ्रेंड्स 1920 में हुआ था, असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था आपका, और असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव या संकल्प लिया गया था नागपुर अधिवेशन के अंदर, दिसंबर 1900 नागपुर अधिवेशन, ठीक है, ये भी याद रखेंगे आप, इंपॉर्टेंट है एग्जाम के अंदर में आपसे पूछ सकते हैं नागपुर अधिवेशन, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट आप। तो नागपुर अधिवेशन के अंदर में जो है सी विजय राघवाचार्य, चक्रवर्ती विजय राघवाचार्य नाम था उनका, वो अध्यक्ष थे इसके नागपुर में तो बीस में दिसंबर में, और इसी के अंदर में असहयोग आंदोलन जो है उसका प्रस्ताव पूरी तरह से पारित हुआ था, ठीक है। असहयोग आंदोलन कांग्रेस के किस अधिवेशन में अपनाया गया था? एसएससी एमटीएस में भी आ चुका है ये क्वेश्चन आपका, तो एसएससी एमटीएस के अंदर में ऑलरेडी आ चुका है क्वेश्चन, नागपुर सेशन में 1920 के अंदर में अपनाया गया था, ये याद रखेंगे आप, इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है। जितने भी लोग देख रहे हैं फ्रेंड, जिन्होंने अब तक सेशन को लाइक नहीं किया वो सेशन को लाइक भी जरूर कर देंगे और कमेंट्स में आंसर करते रहो आप सभी लोग जितने भी लोग हैं, ठीक है।
जी, आई होप फ्रेंड्स अब आप लोगों को यहाँ पर मैं आवाज़ आ रही होंगी, ठीक है। तो नमक सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है इसको, ये चीज़ थोड़ी सी आप लोगों ने याद रखनी है, ओके जी। ओके, सेल जो है फ्रेंड्स आप लोगों के आ रहे हैं यहाँ पर मैं, जब तक मैंने इसको दूसरे सेल्स यहाँ पर मैं लगाया है सेल्स, ठीक है। नेक्स्ट, तो आप लोगों को याद रखना है कि दांडी मार्च जो है गांधी जी ने असहयोग जो आप लोगों का सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था उससे पहले गांधी जी ने इसको स्टार्ट किया था 12 मार्च 1930 में। गांधी जी के साथ में कितने फॉलोअर्स गए थे, देखो जल्दी लोग, कितने लोग गए थे गांधी जी के साथ में? गांधी जी के साथ में गए थे जी, तो 78 फॉलोअर्स जो है वो गांधी जी के साथ में चले थे, ये याद रखना है, दांडी नाम की जगह पर, ठीक है। दांडी मार्च जिसे नमक मार्च या दांडी सत्याग्रह के नाम से भी जाना जाता है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन का नेतृत्व किया? उसके बाद में कौन सा वाला आंदोलन शुरू हुआ था? यूपी ट्रिपल एस सी जेई के exam में आया हुआ क्वेश्चन, जल्दी जल्दी से बताइए। 2300 प्लस लाइक्स हो चुकी, क्या बात है, मतलब आप लोगों ने आज तो बिल्कुल गदर मचा दिया है, बहुत बढ़िया तरीके से आप लोग कर रहे हो। तो इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे आप सभी लोग कि दांडी मार्च जो है आप लोगों का, इसको नमक मार्च या दांडी सत्याग्रह या नमक सत्याग्रह के नाम से जानते हैं, उसके बाद में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट हुआ था, ठीक है, सविनय अवज्ञा आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, चलिए, तो सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट हुआ था दांडी मार्च के जस्ट बाद। उन्नीस सौ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में किसने जगदीशपुर में विद्रोह का नेतृत्व किया? क्या क्वेश्चन आया है, जगदीशपुर में नेतृत्व किसने किया, ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा। जगदीशपुर आरा बिहार के अंदर में है, कुंवर सिंह ने इसका नेतृत्व किया था। बेगम हजरत महल ने किया था लखनऊ में, लखनऊ, बेगम हजरत महल। तात्या टोपे जो है फ्रेंड्स, ये जो नाना साहेब थे उनके जनरल हुआ करते थे, नाना साहेब के। इन्होंने झांसी, ग्वालियर और सेंट्रल इंडिया में, झांसी, ग्वालियर, और सेंट्रल इंडिया, मध्य भारत है, वहां पर में लड़ाई लड़ी थी। झांसी की रानी की मदद भी की थी, ठीक है, तात्या टोपे ने। और ये आ, कानपुर के, कानपुर से जिसने कमान संभाली थी नाना साहेब, उनकी मदद, उनके जनरल हुआ करते थे, ठीक है। उसके अलावा जो है फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हो कि ग्वालियर, झांसी, सेंट्रल इंडिया, कानपुर के अंदर में ये सारी तात्या टोपे थे। जगदीशपुर जो है यहाँ पर मैं जगदीशपुर आ रहा, कुंवर सिंह जो थे उन्होंने और विलियम टेलर ने इनके दमन किया था, विलियम टेलर ने दमन। किसने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है friends, forward bloc very important. Forward bloc नाम से एक पार्टी बनाई थी, फॉरवर्ड ब्लॉक नाम से, ठीक है। देखो फॉरवर्ड नाम से एक अखबार था, अखबार न्यूज़पेपर, फॉरवर्ड, तो चित्तरंजन दास ने निकाला था न्यूज़पेपर पेपर। लेकिन फॉरवर्ड ब्लॉक नाम से एक पार्टी किसने बनाई थी? वो बनाई थी सुभाष चंद्र बोस ने, ठीक है, 1939 में। नागपुर के अंदर में इसका पहला अधिवेशन हुआ था, सुभाष चंद्र बोस ने बनाई थी नागपुर में, ठीक है, फॉरवर्ड ब्लॉक का पहला अधिवेशन हुआ था, ठीक है। चलिए, तो सुभाष चंद्र बोस ने जो है फ्रेंड्स ये याद रखना है आप लोगों ने, बनाई फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। ऑल इंडिया कॉन्फ्रेंस जो था फॉरवर्ड ब्लॉक का नागपुर में 1940 के अंदर में आयोजित किया। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब हुई थी? 1940 के अंदर में। किसने वाक्यांश स्वराज हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं हम इसको लेकर रहेंगे दिया था? भाई बताओ ये कितने बार आप लोगों को बता चुका हूँ ये क्वेश्चन पूछेंगे करके, स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसको लेकर रहूंगा। और मैं आप लोगों को बता दूं 1916 के लखनऊ अधिवेशन के अंदर में भाषण देते समय इन्होंने वाक्यांश दिया था, स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है मैं इसको लेकर रहूंगा, बाल गंगाधर तिलक का आइडिया था, बाल गंगाधर तिलक के, ठीक है। चलिए याद रखना है फ्रेंड्स आप लोगों ने बाल गंगाधर तिलक का Swaraj is my birth right and I shall have it, ठीक है, बेलगांव के अंदर में नहीं, ठीक है, जो आप लोगों का ये सेशन हुआ था लखनऊ के अंदर में, वहां पर में इन्होंने, ठीक है। अवध किसान सभा की स्थापना किसने की थी? वेरी इंपॉर्टेंट। देखो अब यहां से मैं आप लोगों को रिवीजन कराऊंगा, कितने लोग चाहते रिवीजन करा दूं एक बार आप लोगों की? जितने भी लोग चाहते जल्दी जल्दी से हाथ ऊपर कर देंगे, मैं आप लोगों को रिवीजन करा देता हूँ एक बार फास्ट फॉरवर्ड जो आप लोगों की किसान सभा वाला था, ठीक है। तो ये पहले आप लोग मेरे को ये बताइए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आप लोगों का, ठीक है। अवध किसान सभा की स्थापना किसने की थी बताओ? रा, बाबा रामचंद्र ने, ठीक है, दयानंद सरस्वती ने, बिरसा मुंडा ने। भाई बिरसा मुंडा कहाँ से आ गया यार? बिरसा मुंडा मतलब भाई बिरसा मुंडा की मृत्यु जो है वो 1901 के अंदर में हो गई, ये कहाँ से आ जाएंगे यहाँ पर में? बिरसा मुंडा। स्वामी दयानंद सरस्वती भी कहाँ से आ जाएंगे जिन्होंने आपकी स्थापना की थी आप लोगों के लिए, आर्य समाज की स्थापना की थी, है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? अवध किसान सभा की स्थापना जो है 1920 के अंदर में किसने की थी?
बाबा रामचंद्र दास ने की थी। आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, इसके बारे में भी थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता देना चाहूँगा। 1920 में अवध किसान सभा की स्थापना हुई थी। अवध के अंदर में किसानों की मदद करने के लिए जवाहरलाल नेहरू भी उनके साथ में थे इसमें, ठीक है, जिन्होंने अवध किसान सभा स्थापित करने में मदद की थी। अब मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर मैं इसकी रिवीजन करा देता हूँ, तीनों के तीनों रिवीजन कर लेते हैं। रेडी है आप सभी लोग? रेडी है? चलिए, क्या बात है फ्रेंड, 2400 के करीब आप लोगों ने लाइक्स कर दिए। अब तो यार मेरा बनता है आप लोगों को ये रिवाइज करवाना, है ना? बनता है कि नहीं बनता ये रिवाइज कराना आप लोगों को? बिल्कुल। देखिए, हमने देखा पहले पढ़ते हम अवध, अवध किसान सभा, अवध किसान सभा, ठीक है, अवध किसान सभा। चलो दूसरा वाला आप बताएंगे मेरे को बिहार किसान सभा, बिहार प्रोविंशियल, प्रोविंशियल बोलते हो, प्रांतीय किसान सभा, किसान सभा, ठीक है। इसके बाद में आप लोग मुझे बताओगे, ठीक है, ऑल, ऑल इंडिया किसान सभा, ठीक है, ऑल इंडिया किसान सभा। देखिए अवध किसान सभा जो है फ्रेंड्स 1920 के अंदर में इसकी स्थापना हुई थी, संस्थापक थे रामचंद्र दास, ठीक है, ठीक है, रामचंद्र दास, ठीक है, और जवाहरलाल नेहरू जो है उन्होंने भी इसमें योगदान दिया था। बिहार प्रोविंशियल किसान सभा जो है 1929 में हुई थी फ्रेंड्स, ठीक है, इसके संस्थापक थे सहजानंद सरस्वती, सहजानंद सरस्वती, सरस्वती, ठीक है, और ऑल इंडिया किसान सभा की स्थापना हुई थी 1936 के अंदर में, इसके भी पहले अध्यक्ष थे, ठीक है, सहजानंद सरस्वती, सहजानंद सरस्वती, ठीक है, ये आप लोगों ने याद रखना है। जल्दी जल्दी से सभी लोग इसको एक बार अपने अपने मन में रिवाइज करेंगे, सभी के सभी लोग, हर एक बच्चा जल्दी से रिवाइज कर लेगा इसको, ताकि आप लोगों को ये पॉइंट याद हो जाए। इंपॉर्टेंट वाले पॉइंट है फ्रेंड्स, इसी वजह से बोल रहा हूँ, याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है, ठीक है। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स एक क्वेश्चन और आप लोगों का बनता है, असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में किसानों का नेतृत्व किसने किया? आपको पता है? ये क्वेश्चन आता है आप लोगों का, कितने लोगों को पता है और कितने लोग चाहते हैं ये क्वेश्चन को भी मैं आपको करवा दूं, ठीक है। स्वामी विद्यानंद जी, ठीक है, असहयोग आंदोलन, ठीक है, असहयोग आंदोलन के समय में, आंदोलन के समय बिहार में किसानों का, किसानों का नेतृत्व किया था किसने? स्वामी विद्यानंद जी ने, स्वामी विद्यानंद, विद्यानंद, आप में से जितने भी लोगों ने पेपर दिया वो मुझे बताओ कि ये क्वेश्चन आया था कि नहीं आया था exam के अंदर, ठीक है, बताओ जल्दी से, ये क्वेश्चन आया था कि नहीं आया था exam के अंदर में? आया था ये क्वेश्चन, स्वामी विद्यानंद जी ने इसका नेतृत्व किया था, ठीक है। और ये क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स पीसीएस में आ चुका है आप लोगों के बिहार के, और टीआरई में भी आ चुका है। असहयोग आंदोलन कब था आप लोगों का? 1920 के अंदर में असहयोग आंदोलन जो चल रहा था उस समय की बात हो रही है आपकी, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आप लोगों से, प्लीज इस क्वेश्चन को याद रखेंगे आप सभी के सभी लोग, ओके। चलिए, ऑल इंडिया किसान सभा के पहले अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? वाह, अब बताओ टीआरई वालों, ठीक है, ये क्वेश्चन बनाया उन्होंने, ठीक है, देख सकते हो आप लोग ये क्वेश्चन आप लोगों का कि ऑल इंडिया, ठीक है, किसान सभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? बताओ इसका आंसर क्या होने वाला है, जल्दी जल्दी। सिंपल सी बात है फ्रेंड्स, आप लोगों का यहाँ पर मैं आंसर हो गया स्वामी सहजानंद जी। 1936 के अंदर में लखनऊ में हुआ था ये अधिवेशन आप लोगों का। चलिए, बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किसने किया था? लो, ठीक है, BPSC सिक्सटी फिफ्थ वाले के अंदर में क्वेश्चन आया आप लोगों का, बताइए और क्या चाहिए आप लोगों को? सब बढ़िया तरीके से आप लोगों का यहाँ पर में ये भी हो गया। एक बार फ्रेंड जितने भी लोग हैं यहाँ पर मैं जल्दी जल्दी से एक जो है यहाँ पर मैं आप थम्सअप दे दोगे यहाँ पर मैं कमेंट के अंदर में सभी के सभी लोग, ताकि मुझे समझ में आ जाए कि आप लोग यहाँ पर मैं एक्टिव हो और मेरी एनर्जी वेस्ट नहीं जा रही है, सभी के सभी लोग, ठीक है, आंसर कर देंगे स्वामी सहजानंद सरस्वती, ठीक है, स्वामी सहजानंद सरस्वती। और इसके अलावा जो है फ्रेंड्स आपको याद रखना है कि बिहार प्रांतीय किसान सभा की स्थापना कब हुई थी? तो उनतीस थी, इंपॉर्टेंट है। बिहार किसान सभा से कौन जुड़ा था? सिक्सटी फोर्थ सीसी के अंदर में आया क्वेश्चन, स्वामी सहजानंद, ठीक है, करण्यानंद शर्मा, राहुल संकट जो है सांकृत्यायन, ओके, यदुनंदन शर्मा, ये क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछा गया है। आप लोगों से क्या बोला है? बिहार किसान सभा से कौन जुड़ा हुआ था? ठीक है, सिक्सटी फोर्थ वाले exam के अंदर में आया हुआ क्वेश्चन है आपका, तो आंसर डायरेक्टली हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आप लोगों का, ठीक है। किसान जो थे जमींदारों के खिलाफ शिकायत की इन्होंने और जमींदारों के खिलाफ जो है लड़ाई लड़ी किसानों के हक में स्वामी सहजानंद जी ने, तो आंसर डायरेक्टली हो जाएगा आप लोगों का Swami Sahajanand ji, A is the correct answer, ठीक है। चलो, आनंद मठ की रचना किसने की थी ये भी बता दीजिए आप लोग जल्दी जल्दी से, आनंद मठ की रचना किसने की? एंड फ्रेंड्स मैं आप लोगों से बहुत ज़्यादा खुश हूँ, आप लोगों के इतने बढ़िया रिस्पॉन्स है और जो है मैं आप लोगों की जो लिस्ट है ना, जितनी भी हम लोगों ने लिस्ट दी है उन सभी की लिस्ट का जो है ऐप के ऊपर मैं आप लोगों को क्विज भी प्रोवाइड करूंगा ताकि आप लोग वो लिस्ट के ऊपर में बेस्ड क्वेश्चंस को कर सके, ठीक है, ओके। चलिए, तो ये ये पीडीएफ आप लोगों को जो है फ्रेंड्स अब बिहार की किसी भी कोर्स में चले जाइए वहाँ पर मिल जाएगी। जो बच्चे पेड वाले उन लोगों को तो डायरेक्ट नोटिफिकेशन भी चला जाएगा।
तो आंसर जो है फ्रेंड्स आपका आनंद मठ की रचना किसने की थी? दीनबंधु मित्र ने, रविंद्रनाथ टैगोर ने, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने। तो फ्रेंड्स आंसर आप लोगों को हो जाएगा बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने इसकी रचना की थी आनंद मठ की। आप लोगों से फ्रेंड्स एक क्वेश्चन और बनता है, आप लोगों ने अक्सर सुना होगा आनंद मठ की जो रचना की गई थी वो कौन से आंदोलन पर बेस्ड थी? बनता है ये क्वेश्चन आप लोगों का कि आनंद मठ जो है वो कौन से आंदोलन से जुड़ी हुई थी, ठीक है, किसने की थी, कौन से आंदोलन जो है उन्होंने किया था? तो सन्यासी आंदोलन जो था आप लोगों का फ्रेंड्स उसके ऊपर में उन्होंने उसके ऊपर में आधारित थी ये, ठीक है, ये भी याद रखना है। सन्यासी आंदोलन या सन्यासी विद्रोह जो था 1770 के दशक में आंदोलन हुआ था उस पर। तो ओरिजिनली अठारह में ये लिखी गई थी बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा। इसका जो उन्होंने प्लॉट लिया था, प्लॉट इन द सेंस जो उन्होंने आइडिया लिया था, 1770 में सन्यासी आंदोलन हुआ था, सन्यासी सन्यासी आंदोलन आंदोलन उससे उन्होंने लिया था। ये भी क्वेश्चन आता है, जल्दी से आप लोग लिखोगे सन्यासी आंदोलन कब हुआ था? 1770 में। लिखो सभी लोग सन्यासी आंदोलन। सन्यासी आंदोलन से प्रेरणा लेकर आनंद मठ की रचना की थी बंकिम चंद्र चटर्जी ने अठारह के अंदर में। सभी लोग लिख देंगे। आनंद मठ के अंदर में ही आप लोगों को एक गीत दिया हुआ था जिसका नाम है फ्रेंड्स अब हमारा वंदे मातरम, वंदे मातरम सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम मातरम वंदे मातरम जो है आप लोगों का ये गीत आनंद मठ में से ही लिया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखेंगे आप, ठीक है, याद रहेगा। नेक्स्ट जो है फ्रेंड्स आनंद मठ के लेखक कौन है? आप लोगों का जीडी के अंदर में जो है आप लोगों का सोल्जर जीडी के अंदर में आया था आसाम रेजिमेंट के लिए, ओके, 27 दिसंबर 2020 को। सुभाष चंद्र बोस, बंकिम चंद्र चटर्जी, शरद चंद्र चटर्जी, रविंद्रनाथ चटर्जी। बताओ आप लोगों का एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन, बताइए अभी, ठीक है। तो आनंद मठ के लेखक कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी है। कौन सी वाली थीम पर उन्होंने लिखा है, कौन सा आंदोलन था, आंदोलन का नाम बताएंगे आप सभी लोग जल्दी जल्दी से, ठीक है, ठीक है, जल्दी जल्दी से बताएंगे कौन से वाले जो है आ, आपको बताना है आंदोलन से प्रेरित थे ये सन्यासी आंदोलन। सन्यासी आंदोलन कब हुआ था? सभी लोग लिख देंगे, मेरे बताने के पहले लिख देंगे। सन्यासी आंदोलन जो है ये हुआ था आपका 1770 में, ठीक है। बंकिम चंद्र चटर्जी ने अठारह में ये पुस्तक लिखी थी आनंद मठ, आपका वंदे मातरम इसी से लिया गया है। भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में सविनय अवज्ञा आंदोलन का नायक कौन था? ठीक है भाई, north west region, north west region दिल में मैंने बनाया था उनके, दर दिल में मेरे है दर्द डिस्को था ना, वैसे ही तो दिल में उनके हमने ये बनाया था नॉर्थ वेस्ट रीजन। बताइए जल्दी से, उत्तर पश्चिम क्षेत्र में सविनय अवज्ञा आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? Civil disobedience movement in north west region was led by Abul Kalam Azad, Shaukat Ansari, अब खान अब्दुल गफ्फार खान। आपको क्या लगता है भाई कौन था नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस का नेता कौन था? बादशाह खान के नाम से जाना जाता था उनको, पश्तून लोगों का लीडर थे, ठीक है। लाल कुर्ती आंदोलन या फिर आप लोगों का खुदाई खिदमतगार आंदोलन भी चलाया था बाद में उन्होंने, गांधी जी के समर्थक थे खान अब्दुल गफ्फार खान। भारत के अंदर में पहले व्यक्ति जिनको जो है विदेशी व्यक्ति जिनको दिया गया है, ठीक है, भारत रत्न।
पच्चीस सौ plus like, five hundred plus likes. बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का फ्रेंड्स, आप सभी 2500 प्लस लोगों को यहाँ पर मैं ये सेशन समर्पित, बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक है, ओके। इनको फ्रंटियर गांधी भी कहते हो आप लोग, जो है यहाँ पर मैं सीमांत गांधी, ठीक है। लाल कुर्ती आंदोलन, जो खुदाई खिदमतगार आंदोलन है ना, उसको आपका कहा जाता है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं which place is famous for a sweet khaja, ठीक है, खाजा नामक जो मिष्ठान है आपका, उसके लिए कौन सा वाला जगह फेमस है? खाजा नामक मिष्ठान के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? सिलाओ, बिहार शरीफ, चंडी, कौन सा वाला है आप लोगों का? नालंदा गए हो आप कभी? नालंदा में, नालंदा में कितने लोग, कितने लोग हैं नालंदा से यहाँ पर में, या नालंदा गए कभी, या कोई रहता है उनका नालंदा के अंदर में? ठीक है, वहाँ पर में अगर आप लोग चले जाओगे ना तो आप लोग देखोगे कि वहाँ के जो स्थानीय हलवाई है वहाँ पर मैं आप लोगों को खाजा जो है वो मिल जाएगा। सिलाव नाम की जगह है आप लोगों का नालंदा के अंदर। Silao is the correct answer. तो सिलाव खाजा एक ट्रेडिशनल जो है फ्रेंड्स बिहार का वो है, और इसको जीआई टैग भी मिला हुआ है 2018 के अंदर में। सिलाव खाजा बोलते हो, पॉपुलर स्वीट है बिहार सिलाव, ठीक है, नालंदा डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। कितने लोगों ने खाया है सिलाव? कितने लोग हैं जिन्होंने खाया भी है सिलाव? हाथ ऊपर कर दो जल्दी जल्दी से। जी सर खाया है करके, सिलाव खाया है, जीआई टैग मिला हुआ है बिहार के सिलाव तरीके से दिख। भागलपुर क्षेत्र किसके लिए प्रसिद्ध है? वाह, अब बताइए आप लोग, ठीक है, किसके लिए प्रसिद्ध है भागलपुर क्षेत्र? आपको स्टार्टिंग में ही बताया, एकदम स्टार्टिंग में, जो बच्चा पूरा लेक्चर अच्छे से देख रहा है उसको पता होगा। मोनालिसा वर्मा बोल रहे से बहुत अच्छी बात है, फिर कभी बुलाओ, खिलाओ और खिलाओ यहाँ पर मैं आजा। पच्चीस सौ प्लस लाइव, बिल्कुल अंकिता कुमारी जी वो भी लेकर आएंगे और जल्दी ही हम लोग सीटेट का भी करेंगे कल का पूरा बड़ी बड़ी मेहनत जी। तो आंसर जो है फ्रेंड्स आप लोगों का यहाँ पर मैं क्या हो जाएगा, कॉटन और सिल्क उद्योग के लिए, इसी वजह से सिल्क सिटी भी कहा जाता है इसको। तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो बिहार में सिल्क सिटी और जो है कपड़ों के लिए कौन सा फेमस है आप लोगों का? भागलपुर क्षेत्र प्रसिद्ध है। तो आपका डायरेक्टली आंसर हो गया भागलपुर, है ना, सिल्क सिटी। ये सड़सठवीं BPSC के अंदर में इसी से मिलता जुलता क्वेश्चन आया था जो करवाया अभी आप लोगों को। तो आप लोग अगर करना चाहते हो फ्रेंड, teaching pariksha के साथ में जुड़ना चाहते हो, तो आप लोगों को जो नंबर नीचे में चल रहा है seven six one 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 zero one one zero one nine six nine seven triple eight triple four पर कॉल या व्हाट्सएप करके आप जानकारी हासिल कर सकते हो। भागलपुर जो है फ्रेंड्स इंडस्ट्रियल हब भी बनने वाला है, सिल्क सिटी ऑफ इंडिया जो है अब उसको डेवलप किया जाएगा यहाँ पर में, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि seven six one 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 zero one one zero one nine six nine seven triple eight triple four पर कॉल भी कर सकते हो आप लोग, या फिर आप व्हाट्सएप भी कर सकते हो, ठीक है। कॉल नहीं लग रहा है कोई बात नहीं, व्हाट्सएप कर दीजिए, टीम आपकी बिल्कुल मदद करेगी। परीक्षा एप्लीकेशन पर चले जाइए, और मैंने आपको बताया जो बच्चा यहाँ तक जुड़ा हुआ है उसके लिए स्पेशली संक्रांति 55 जो है आपका वो कोड आप इस्तेमाल कर सकते हो। और आप लोगों को जो कोड ये इस्तेमाल, जो बच्चे इस कोड के जरिए करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये सिर्फ आप लोगों के लिए, क्योंकि बाकी बच्चों के लिए अलग रहेगा, जो बच्चे ने यहाँ तक का देखा है मतलब वो पढ़ने में सच में इंटरेस्टेड है, वो चाहता है कि उसका पेपर क्लियर हो जाए, तो उस बच्चे के लिए है ये, क्योंकि हमें पता भी चल जाएगा कि इस बच्चा, ये बच्चा है जिसने ये कोड इस्तेमाल किया है, ये बच्चा पढ़ने वाला है, ठीक है, ये बच्चा पढ़ने वाला है, इसने पूरा लेक्चर अच्छे से देखा है, तो जो भी आगे में जो एक्स्ट्रा एफर्ट्स करने उसके ऊपर में किए जा सकते हैं, ठीक है। नाउ फ्रेंड्स, 1917 में कलकत्ता में प्रथम भारतीय जूट मिल की स्थापना किसने की थी? जूट मिल, आपको पता है फ्रेंड्स कि जूट या फिर जो आपका पटसन है उसके लिए भारत में इंडिया जो है सबसे बड़ा उत्पादक है, फिर बांग्लादेश है। भारत में भी पश्चिम बंगाल जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है। तो जूट जो है आप लोगों की जूट मिल की स्थापना किसने की? डायरेक्टली क्वेश्चन बना हुआ है। तो सत्रह में कलकत्ता में प्रथम भारतीय जूट स्थापना किसने की? बैग वगैरह बनाने के अंदर में काम आता है आप लोगों का। सेठ हुकुमचंद जी, याद रखना है आप लोगों ने, सेठ हुकुमचंद जी ने की स्थापना उन्नीस सौ सत्रह के अंदर। तो सेठ हुकुमचंद एक मारवाड़ी बिजनेसमैन थे, इन्होंने जो है फ्रेंड्स जूट मिल की स्थापना की थी कलकत्ता के अंदर में उन्नीस सौ सत्रह में। डायरेक्टली क्वेश्चन बनेगा आप लोगों का, इसको रिवाइज करना है आप लोगों ने बार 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 बार, कभी भी जो है मैं रिपीट करके आप लोगों से पूछ सकता हूँ कि इसकी स्थापना किसने की, डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा आप लोगों का, ठीक है। उन्नीस सौ सत्रह में होती। चलिए अब कुछ फास्ट फॉरवर्ड रिवीजन के क्वेश्चन है, ठीक है। रेडी है सभी लोग? सभी लोग रेडी रिवीजन के लिए? फास्ट फॉरवर्ड रिवीजन के लिए बिना पोल के आप लोग आंसर करेंगे, एकदम स्पीड में करोगे अब आप आंसर। चलिए जल्दी बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा वन्यजीव अभयारण्य गोवा में स्थित है? ठीक है, भगवान महावीर वन्यजीव, चिन्नार वन्यजीव अभयारण्य, इंटरव्यू द्वीप वन्यजीव अभयारण्य या डांडेली। सारे के सारे बताएंगे आप सभी लोगों को, हर एक का आंसर करना है। और मेरे को चाहिए कि सौ से ज्यादा का चैट रेट हो, एकदम स्पीड में हर कोई बच्चा आंसर कर रहा हो यहाँ पर मैं। तो भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है आपका गोवा में है। बताइए चिन्नार कहाँ पर में? चिन्नार जो है फ्रेंड्स आप लोगों को मिलेगा केरला के अंदर में। इंटरव्यू आइलैंड जो है आप लोगों को मिलेगा अंडमान एंड निकोबार द्वीप के अंदर में। और डांडेली कर्नाटक, नाटक करोगे तो आपको दंड मिलेगा कर्नाटका के अंदर में, ठीक है, डांडेली। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं आप लोगों के। आपको बताना है महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस सत्र की अध्यक्षता की थी? उन्नीस सौ बाईस में, चौबीस में, अट्ठाईस में, तीस, none of the above. BPSC तिरसठवें BPSC में क्वेश्चन आया हुआ है, हर एक बच्चे का आंसर चाहिए कमेंट के अंदर में, बताइए। और ये सेशन कहाँ पर मैं आयोजित हुआ था वो भी बताना है आप सभी लोगों ने। तो आंसर आप लोगों का हो जाएगा फ्रेंड्स उन्नीस सौ चौबीस में। कहाँ हुआ था ये आप लोग कमेंट करके बताइए मेरे को। उन्नीस सौ चौबीस का सेशन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी? पश्चिम बंगाल पुलिस कांस्टेबल के अंदर में क्वेश्चन, ठीक है, बताइए। कराची में, अमरावती में, नागपुर में, बेलगांव के अंदर में उन्नीस सौ चौबीस में की थी, ये आप लोगों को याद हो गया। दूसरा वाला पॉइंट आप लोगों का बेलगांव के अंदर में की थी, ये याद रखना है आप सब, ठीक है। देखिए दो घंटे से ज्यादा का समय हो गया फ्रेंड्स, हम कंटिन्यूसली पढ़ रहे हैं, आप लोगों की एनर्जी बनी रहेंगी तो मैं आप लोगों को बिल्कुल और आगे में भी ऐसे ही पढ़ाता रहूंगा, ठीक है। चलिए।
नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एकमात्र सत्र जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी, आंध्र प्रदेश पीसीएस पंचायत सेक्रेटरी के अंदर में क्वेश्चन, पंचायत सेक्रेटरी आप लोगों का क्वेश्चन, जल्दी बताइए आंसर क्या होगा इसका। इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आप लोगों का बेलगांव के अंदर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपने उपन्यास आनंद मठ में निम्नलिखित में से किस विद्रोह को प्रसिद्ध बनाया था? B triple S C C G L में। बिहार एसएससी कितने बच्चे क्लियर करना चाहते हैं मेरे को बता देंगे यहाँ पर, मैं, मैं बिल्कुल आप लोगों के लिए वो, वो हम लोग करेंगे इस चीज़ कैसे आप लोगों के लिए किया जा सकता है, ठीक है। भील अपराइजिंग, रंगपुर, विष्णुपुर, संन्यासी रिबिलियन। तो संन्यासी रिबिलियन कब हुआ था? ये संन्यासी रिबिलियन सत्रह सौ सत्तर में हुआ था, ठीक है। उसको उन्होंने थीम लेकर ये लिखा था। बंकिम चंद्र चटर्जी के आनंद मठ में किस विद्रोह का उल्लेख है? सड़सठवीं BPSC में आया हुआ क्वेश्चन है आप लोगों को, सभी बच्चे आंसर करेंगे। इसका आंसर मैं नहीं बता रहा, आप लोग जो है मेरे को कमेंट करके बताएंगे। इसका जो है आंसर जो है छुपा दिया जाए टीम, ताकि हम दिखे ना यहाँ पर में, ठीक है। डायरेक्टली आंसर आप लोगों को करना है, आप लोगों का हर एक बच्चा कमेंट में आंसर करेगा, चाहे लाइव देख रहे हो ऑफलाइन देख रहे हो, हर एक बच्चे का आंसर मेरे को कमेंट में चाहिए। बढ़िया है फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं इसी के साथ में आप लोगों का छब्बीस सौ प्लस लाइक्स आप लोगों के, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया। लेक्चर के बीच में मतलब मेरी दो महीने की दो दो घंटे की जो है यहाँ पर मैं मेहनत सफल हो गई। बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख है? जो है आपका हरियाणा एसएससी के अंदर में आप लोगों को आया, पुलिस के अंदर में, ठीक है। तो सन्यासी, तेभागा, तेलंगाना, ठीक है, फरासी, इसमें किसके अंदर में था ये? तो आप लोग आंसर करेंगे यहाँ पर में कौन से वाले इसका था, आंसर कीजिए आप, कौन से वाले विद्रोह का उल्लेख इसमें किया गया है और कब हुआ था ये विद्रोह। देखिए यूजीसी नेट हिस्ट्री के अंदर में 28 फरवरी 2023 के शिफ्ट नंबर दो के अंदर में आंसर करेंगे, हर कोई बच्चा आंसर करेगा। देखो जितने बार आंसर कर सकते हो उतने बार आंसर करो ताकि आपको हमेशा हमेशा के लिए याद हो जाए। चैट रेट 704 का चल रहा है, हजार पार पहुंचाना है। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय का आनंद मठ से संबंधित है, ठीक है। तो आप लोग आंसर करेंगे, ठीक है। और कब हुआ था ये आंदोलन ये भी आंसर कर दो आप सभी लोग, ओके। चलिए तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को फिर से एक बार बता दूं, जितने भी बच्चे हैं teaching pariksha एप्लीकेशन से अगर आप चाहते हो फ्रेंड्स कि आप लोग जो है जितने भी टेलीग्राम ग्रुप से आपके पास में चीज़ सौ बच्चे, हज़ार बच्चे, दो हज़ार बच्चे, एक लाख बच्चे, आप क्या कीजिए सिंपली वहाँ पर मैं जाकर उस ग्रुप के अंदर में आप रेफर your friend वाला जो है ना ये लिंक को आप डाल दीजिए वहाँ ले जाकर। आप देख सकते हो यहाँ पर मैं आप इनवाइट करोगे, जितने बार भी वो करेगा परचेस, जितने जितने कोर्स करेगा उसका आप लोगों को कैशबैक मिलता रहेगा। आप यहाँ पर मैं इनवाइट नाउ की जो लिंक आती है ना यहाँ से आप लोग ले सकते हो और लिंक लेकर आप सेंड कर सकते हो अपने दोस्त को सेंड कर दीजिए व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, ठीक है, सेंड कर दीजिए। ये लिंक आपकी बन गई स्पेशल लिंक। अब जब जब भी इस लिंक से परचेस होगा उसका अमाउंट आपके अकाउंट में आता रहेगा डायरेक्टली, और आप जब चाहो तब उसको ले सकते हो। जब भी जरूरत पड़ी रिवॉर्ड वाले सेक्शन में जाने का, ठीक है, रिवॉर्ड वाले सेक्शन में वहाँ पर मैं आप लोगों को वॉलेट मिल जाएगा आपका, और उस वॉलेट के अंदर में जाकर देखिए ये वॉलेट मिल गया आपको, डायरेक्टली आप लोग क्या कर सकते हो उसमें से अपना अकाउंट अमाउंट जो है वो यूपीआई के जरिए निकाल सकते हो, ठीक है।
चलिए, तो ये आप लोगों का था। जितने भी लोग चाहते हैं teaching pariksha के साथ में जुड़ना, seven six one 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 zero one one zero one nine six nine seven triple eight triple four उस नंबर पे कॉल भी कर सकते हो आप लोग फ्रेंड्स। और इसके अलावा जो बच्चे लास्ट तक देखे हैं, मतलब वो पढ़ने वाले बच्चे हैं और उन लोगों को स्पेशल मिलना चाहिए कुछ, ठीक है। तो स-, अ, संक्रांति 55, तो 55% जो है फ्रेंड्स आप लोगों को यहाँ पर मैं डायरेक्टली मिलेगा ऑफ, ठीक है। अगर आप लोग संक्रांति 55 इस कोड का इस्तेमाल करते हो तो संक्रांति 55 इस कोड का इस्तेमाल करते हो। प्लस फ्रेंड्स हमें भी पता चल जाएगा कि जिस जिस बच्चे ने ये कोड इस्तेमाल किया है वो बच्चा था जो कि लास्ट तक जुड़ा था, ठीक है, ये पता चल जाएगा, ठीक है, कि आपने लास्ट तक देखा ना, सबको तो पता नहीं होगा इस कोड के बारे में, जो बच्चा लास्ट तक जुड़ा है उसी को दिखा, इसीलिए लास्ट स्टार्टिंग में नहीं बताया मैंने, अदरवाइज स्टार्टिंग में बताता मैं। तो ये लास्ट में बताने का मकसद ये है कि सिर्फ वही बच्चा जो है इसको देखे, जो यूज़ करे जिसने लास्ट तक देखा है, और वो डिजर्व करता है कि उसको स्पेशल ट्रीटमेंट भी मिलता रहे। और जो बच्चों ने अब तक खरीद चुके हैं उनको मिलेगा ही, ठीक है। जो आज 5 बजे से पहले तक जिन्होंने ले चुके थे, पाँच बज के आठ मिनट को ये कोड जनरेट हुआ, उससे पहले जिसने भी परचेस किया उन सबको मिलेगा, डोंट वरी, ठीक है। लेकिन अभी जो है फ्रेंड्स ये वाला कोड अब सिर्फ उसी के लिए रहेगा जो अब इसका इस्तेमाल करेगा, ठीक है। स-, संक्रांति 50 वालों का नहीं, संक्रांति 55 वाला, क्योंकि आप लोगों ने पूरा लेक्चर देखा, मेहनत की है, और ऐसे बच्चे चाहिए हमें जो रिजल्ट प्रोड्यूस करेंगे, जो मेहनत करने के लिए तैयार है, ठीक है। जी हाँ, कल जो है आप लोगों का सीटेट की भी तैयारी हम लोग कराएंगे। इस सेशन को जहां जहां शेयर कर सकते हो फ्रेंड्स अपने दोस्तों के साथ में, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, जल्दी जल्दी से शेयर कर दीजिए आप सभी लोग, ठीक है। नीचे में एक नंबर चल रहा है seven six one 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 zero one one zero one nine seven triple eight triple four, इस नंबर पे तुरंत कॉल करके आप लोग जो है, अ, परीक्षा के साथ में अपनी TRE 3.0 की तैयारी स्टार्ट कर सकते हो। जितना ज़्यादा लंबा समय मिलेगा आप लोगों को फ्रेंड्स, उतना ज़्यादा, अ, आपकी पढ़ाई जो है वो अच्छे से हो पाएंगी, ठीक है। नैया पार करा दीजिए सर, बिल्कुल बिल्कुल नैया पार कर जाए, करा देंगे, आपकी टेंशन ना लीजिए। आप कैसे खरीदे सर, तो एक नंबर चल रहा है आपका, ठीक है, seven six one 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 zero one one zero one, ठीक है, उस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर दो, छिहत्तर ग्यारह एक सौ एक सौ एक, ठीक है, या फिर nine six nine seven triple eight triple four. इसकी जो पीडीएफ है फ्रेंड्स आप लोगों को ऐप पर मिल जाएंगी, teaching pariksha ऐप है, ठीक है, teaching pariksha ऐप आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, उसके ऊपर में आप लोगों को मिल जाएगा teaching pariksha ऐप। ऐप डाउनलोड करना है, कैसे डाउनलोड करेंगे ऐप, ऐप की लिंक भी आपको जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, या फिर गूगल प्ले स्टोर पे जाइए, सिंपली teaching pariksha लिखिए आप लोग, आप लोगों को मिल जाएगा teaching pariksha के ऊपर में। टेस्ट भी आपको कुमारी संध्या रानी जी ऐप पर मिल जाएगी, ठीक है, ऐप पर मिल जाएंगी आपको। बिहार की किसी भी कोर्स में चले जाओ, कोई भी किसी भी कोर्स में चले जाओ, आपको टेस्ट की लिंक मिल जाएंगी, टेस्ट मिल जाएंगी आपको, ठीक है। टेस्ट की लिंक हम लोगों ने, अ, क्या, अ, जनरेट की है, तो आप लोगों को जो है फ्रेंड्स एक घंटे के अंदर में मुझे जैसे बताया जा रहा है, आप लोगों को लिंक भी वहाँ पर में मिल जाएंगी। कोई भी, कोई भी है, फातिमा फाहिम जी पीआरटी का बैच भी आप एक बार देख लीजिए, टेस्ट आपको वहाँ मिल जाएंगी ताकि आप लोग आरा-, इत्मीनान से ऐप पर जाकर दे सके, ठीक है। एक घंटे का समय दीजिए आप लोगों का, सात बज के, अ, चौदह मिनट हो रहे हैं, आठ बजे आप लोगों के लिए लाइव कर देंगे, ठीक है, आठ बजे लाइव कर देंगे।
ओके जी हाँ, ऐप के ऊपर में भी आपकी क्लासेस शुरू हो जाएगी। कितनी फीस है? आ, सिंपल कुमारी जी, आप जो है वो नंबर जो चल रहा है ना उस पर कॉल करके जानकारी ले सकते हो या व्हाट्सएप कर सकते हो या फिर आप teaching pariksha ऐप पर जाकर भी पता कर सकते हो। ओके चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, छब्बीस सौ, साढ़े छब्बीस सौ लाइक्स के लिए फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thank you very much, take care and bye, God bless you.